बामुलाइजा होशियार भाई खबरदार, क्योंकि आने वाले हैं आपके सामने एक बहुत ही असरदार, यानी कि बोले तो पब्लिक की डिमांड पे, भारी डिमांड पे आ रहे हैं आपके पास। समझ जाओ कौन भाई, आपके यार अपने अपने प्यारे प्यारे यार सर, यार कुणाल सर है ना, आपके फ्रेंड, आपके मेंटोर भाई, लेकर के भारी डिमांड पे, पब्लिक के एकदम सुपर हेवी डिमांड पे यार the Mughal empire है ना। बहुत सारे बच्चों ने कमेंट सेक्शन में मेरे को कहा था कि सर ये मुगल की जो घुट्टी है ना हमको समझ नहीं आ रही बिल्कुल भी, है ना। और बिलीव मी बच्चों बहुत मजा आने वाला है आपको, क्योंकि आज हम समझाएंगे आपको चिकन चंगेजी के तरीके से, यानी कि मुगलई तरीके से आज का जबरदस्त वाला बेहतरीन वाला टॉपिक, that is हमारा Mughal empire. तो भैया बा मुलाइजा होशियार खबरदार असरदार सारे के सारे आ जाओ, एक बार लगा दो attendance in the comment section. चलो भाई लोग, क्योंकि आज की कहानी बेटा आपको मेरे साथ जीनी है, यानी कि चदरिया जीनी रे जीनी, है ना, यानी कि मतलब भाई मुगल की कहानी बढ़िया तरीके से हमने जबरदस्त तरीके से जो है आज एकदम पढ़ेंगे, ठीक है भाई लोग। चलो तो यार चालू करते हैं मुगलई खा करके एकदम आज की Mughal empire की कहानी, एंड लेट्स गेट स्टार्टेड। तो बच्चे आज इन मुगल के पन्नों को हम पलटते हैं दोबारा से। क्या पढ़ेंगे यार, Mughals के बारे में पढ़ेंगे, Mughals कौन थे, कहां से आए थे, Mughal emperors के बारे में पढ़ेंगे, उनकी पॉलिसीज के बारे में पढ़ेंगे, और कुछ और राजा महाराजा जो उस जमाने में पूरी दुनिया में एग्जिस्ट करते थे, हम उनकी बात भी कहीं ना कहीं करेंगे, ठीक है भाई लोग। चलिए तो भाई आपको बेसब्री से इंतजार है और आपको ज्यादा इंतजार नहीं करवाऊंगा मैं, सीधे मुद्दे पे आऊंगा मैं। चलिए तो पहली बात तो ये, अब बोलोगे सर जब तुम टिकटॉक टिकटॉक चलते हो, है ना, तो ऐसा नहीं है भाई। तो पहली बात तो ये है कि Mughals आए कहां से थे, वेयर वर दे फ्रॉम, तो ये किसके डिसेंडेंट्स माने जाते हैं Mughals, राइट। जो Mughals के पूर्वज हैं वो कौन थे, अपने आप में बड़ा सवाल है कि भैया Mughals के जो पूर्वज हैं वो कौन थे। यहां पे देखिए आप, Mughals के दो लीनेजेस हैं, एक अपने मम्मी वाला साइड और एक अपने पापा वाला साइड, ठीक है। हालांकि Mughals को अपने पिताजी वाला साइड ज्यादा पसंद था नहीं, क्योंकि जो इनके पिताजी वाला साइड था, जो पापा वाला लीनेज था, वो थोड़ा खूंखार टाइप का था। चलिए देखते हैं कैसे था। देखिए दो लीनेजेस की बात करते हैं, एक तो चंगेज खान या चंगेज खान की बात कर लीजिए, मंगोल के राजा जो कि चाइना और सेंट्रल एशिया के काफी हिस्सों पे रूल किया करते थे, ठीक है। तो अपने मम्मी के साइड से बच्चे ये तिमूर द लेम के सक्सेसर थे। तो यहाँ पे दो मेजर बड़े बड़े, दो बड़े बड़े योद्धा हैं जिनके सक्सेसर हैं। कौन कौन से योद्धा? पिताजी के साइड से चंगेज खान या चंगेज खान और मम्मी के साइड से तिमूर द लेम, इनको तिमूर द लेम के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो हालांकि जो चंगेज खान थे वो काफी बार्बरिक थे, यानी कि भैया बहुत खतरनाक ब्लड शेड करते थे, मारते उड़ते चलते थे, क्रूअल माने जाते हैं अपने जमाने के, बहुत क्रूर इंसान, राइट। तो Mughals को बिल्कुल ये पसंद नहीं था कि उनके पिताजी वाले साइड से उनका नाम लेके बुलाया जाए, राइट। तो Mughals जो वर्ड है वो बच्चे आता ही मंगोल से, the word Mughal itself comes from Mongols, right. तो मंगोल्स कौन थे? आपके चंगेज खान।
लेकिन चंगेज खान को जब भी याद किया जाता है तो उनको याद किया जाता है बेटा अपने ब्लड शेड के लिए, यानी मारम पीटी के लिए, यानी कि लोगों को मारने के लिए। और Mughals बिल्कुल नहीं चाहते थे कि उनको चंगेज खान से रिलेट किया जाए। साथ ही साथ इनके एक और राइवलरी थी, इनके कॉम्पिटिटर थे जिनको आप उज़्बेक्स कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा आपको? उज़्बेक्स कहते हैं, ठीक है। तो Uzbeks were also very, you can say कि बहुत ज्यादा क्रूअल टाइप की हुआ करते थे उस टाइम पे, है ना। इनका भी लड़ाई युद्ध वगैरह बहुत ज्यादा चलता था। तो जो ये बच्चे उस टाइम पे मंगोलियंस के कॉम्पिटिटर्स थे, तो बहुत सिंपल सी बात है बच्चे, they were proud of their mother's side. Mughals जो थे अपनी मम्मी के साइड वालों पे ज्यादा प्राउड करते थे तिमुरीड एम्पायर या तिमुरीड डायनेस्टी पे, ठीक है। तो जो तिमुरीड डायनेस्टी थी भाई, उन्होंने दिल्ली को कैप्चर किया था 1398 में, ठीक है। तो इसलिए उनको बड़ा फक्र था, बड़ा मतलब गुमान था, गुमान कहते हैं प्राउड था अपने मम्मी वाले साइड पे, राइट। तो बिल्कुल नहीं चाहते थे कि पिताजी वाले साइड से इनको कनेक्ट किया जाए, यानी चंगेज खान से कनेक्ट किया जाए, क्योंकि चंगेज खान जो मंगोलियंस थे वो काफी ज्यादा क्रूअल थे, बहुत लोगों को उन्होंने मारा था और इस इमेज के साथ वो बिल्कुल भी आगे नहीं बढ़ना चाहते थे, ठीक है। तो चलिए, तो दो इंपॉर्टेंट रूलर्स यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं जो इनके पूर्वज रहे हैं, एक तो चंगेज खान और दूसरे तिमूर। तो तिमूर भी बहुत ताकतवर थे और चंगेज खान भी बहुत ताकतवर थे। तो कोई पूछे कभी दोबारा कि कहां से आए Mughals, तो बता देना भाई उनको, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं बच्चों, जो पहले मुगल बादशाह थे, पहले Mughal emperor थे, वो थे बाबर, ठीक है, जहीरुद्दीन बाबर। नाउ बाबर ने बहुत टाइम से एक सपना देखा था कि हिंदुस्तान पे कब्जा करना है। उस टाइम बच्चे हिंदुस्तान एक देश से ज्यादा एक ज्योग्राफिकल टेरिटरी हुआ करता था जिसमें बहुत सारे राजाओं के राज्य थे, वहां के किंगडम थे, ठीक है। अब ये भाई बाबर का बहुत पुराना सपना था कि यार बाबर को या हिंदुस्तान पे कब्जा करना है, लेकिन दिक्कत ये थी कि अगर आप दिल्ली सल्तनत के रूलर्स की बात करेंगे, अलाउद्दीन खिलजी हो गए या लोधी डायनेस्टी हो गई, तो बड़े मजबूत रूलर्स थे, है ना। अब इब्राहिम लोधी जो कि लोधी डायनेस्टी के आखिरी रूलर हुए हैं बच्चे, उनको तो अपनों ने ही लूट लिया, उनको तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था, और वहीं बाबर आए जहां पे पड़ा हुआ बम था। यानी हालांकि बहुत बेकार शायरी है ये, ठीक है, लेकिन फिर भी भाई जो इब्राहिम खान लोधी के खुद के अंकल थे, ठीक है, उनके खुद के गवर्नर थे दौलत खान लोधी, आलम खान, उन्होंने मिल करके बाबर को इनवाइट किया था कि भैया ये इब्राहिम खान लोधी जो है इससे हमारी बन नहीं रही है, अभी हमारा दुश्मन हो चुका है, तुम का एक काम करो बाबर, तुम आओ यहाँ इंडिया आओ, हिंदुस्तान आओ और इसको हराओ और वापस चले जाओ। अरे बाबर भाई पागल थोड़ी है, बाबर इतने टाइम से जिस चीज का इंतजार कर रहा था, तुमने तो बाबर के हाथ में वो चीज दे दी। अब बाबर क्या ऐसा तो है नहीं कि बाबर बच्चा है कि बाबर को पता नहीं, भाई बाबर भी बॉर्नवीटा पीता है कि नहीं, मस्त एकदम दिमाग बुद्धि तेज है उसकी, बहुत तेज बुद्धि इंसान, तेजस्वी आदमी है वो। तो भाई बाबर को अपॉर्चुनिटी मिल गई।
बाबर ने Panipat का जो युद्ध लड़ा गया 1526 में इब्राहिम लोदी और बाबर की आर्मी के बीच में, उसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को हरा दिया, ठीक है। और हराने के बाद बाबर वापस नहीं गया, बाबर यहीं रुक गया। बाबर ने कहा बेटा अब तुम्हारी दिल्ली सल्तनत खत्म, हम बनाएंगे अपना Mughal empire इंडिया में। और वहीं से स्टार्टिंग होती है बच्चों आपके Mughal empire की, राइट। सो भाई बाबर जब फरगना के राजा बने 1494 में, ठीक है, सिर्फ 12 साल के थे, है ना। और बच्चे इनको फोर्स किया गया उस टाइम पे कि अपना घर छोड़ के भाग जाइए, क्योंकि उस टाइम पे उज़्बेक्स करके जो कॉम्पिटिटर थे मंगोलियंस के, उन्होंने फरगना पे हमला कर दिया था। और भाई 12 साल का बच्चा थोड़ी लड़ सकता है, बहुत नॉर्मल सी बात है, 12 साल का बच्चा बड़ी बड़ी आर्मीज कैसे लड़ेगा। तो भाई इनको मजबूर होना पड़ गया अपना घर छोड़ने के लिए। फिर उज़्बेक्स ने क्या किया, काबुल को कैप्चर कर लिया 1504 में। फाइनली भाई वहां से बाबर ने अपना फोकस शिफ्ट किया हिंदुस्तान की तरफ, और 1526 में इब्राहिम लोदी को जब हराया Panipat के युद्ध में, तो इन्होंने दिल्ली और आगरा का जो एरिया था वो बेटा कैप्चर कर लिया और शुरुआत की बाबर ने मुगल डायनेस्टी की भारत के अंदर। चलिए, Panipat का प्रथम युद्ध बड़ा मजेदार युद्ध था बच्चों, दो लोगों के बीच हुआ है, इब्राहिम लोदी और हमारे बाबर। तो बाबर को इनवाइटेड बाय, इनवाइट करने वाले थे दो मेजर लोग, हालांकि और भी राजपूत रूलर्स भी थे, राणा सांगा भी थे उसमें, ठीक है, लेकिन मेजर जाने जाते हैं दौलत खान लोदी और आलम खान, ठीक है, दौलत खान लोदी और आलम खान, ये मेजर जाने जाते हैं कि इन्होंने बाबर को इनवाइट किया था, ठीक है। 1526 की बात है, 1526 एडी की बच्चों, जब ये बैटल लड़ी गई है तो इसमें बाबर जीत गए थे। और मजे की बात आपको बताऊं क्या, इब्राहिम लोदी की जो सेना थी उसमें करीब 1 लाख लोग थे। कैन यू इमेजिन, बाबर की सेना में सिर्फ 30-35 या 20-25-30 हजार लोग थे, ज्यादा नहीं थे। लेकिन बाबर के पास टेक्नोलॉजी एडवांस थी। बाबर ने जो ओपी लेवल की टेक्नोलॉजी यूज की, कह सकते हो इब्राहिम लोदी को बेवकूफ बना दिया। अच्छा, इब्राहिम लोदी के साथ एक दिक्कत और है कि इसी के पार्टी के लोग यानी दौलत खान लोदी और आलम खान इसके साइड से लड़ ही नहीं रहे, बैटल फील्ड में मौजूद है लेकिन लड़ नहीं रहे। तो कहने को तो सेना 1 लाख है, लेकिन एक्चुअली तो सेना एग्जिस्ट ही नहीं कर रही, क्योंकि मान कौन रहा है भाई इब्राहिम लोदी की बात। और दूसरी चीज, बाबर जो थे उन्होंने किसका यूज किया, घोड़ों का यूज किया। घोड़े जो थे काफी फास्ट थे, बहुत तेजी से जो है आप घोड़े पे बैठ के वार कर सकते हैं। भैया इब्राहिम लोदी के जो लोग थे वो हाथी पे आए हुए थे। अब हाथी मस्त चाल चल रहा है अपनी, कोई टेंशन ही नहीं उसको, है ना। हाथी को चल रहा है, मस्त माहौल है, वाह हवा बढ़िया है, आहा केला खाऊंगा। हाथी के अलग थॉट्स चल रहे हैं। उधर से घोड़ा तेज दौड़ता चल रहा है, टिक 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 करके घोड़ा आ रहा है, है ना। घोड़े को लग रहा है आ, आ भाई आ देखता हूँ तेरे को आज मैं। अच्छा, बाबर के पास एक और टेक्नोलॉजी थी, वो थी गन पाउडर वगैरह का यूज करना, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, जो तोप होती है ना, तोप कैनन्स होती हैं, तो उन्होंने बहुत सारी कैनन्स लगा दी बैटल फील्ड में। उसमें कुछ असली थी और कुछ नकली थी। तो जब ये इब्राहिम लोदी पहुंचा पानीपत के युद्ध में, पानीपत की फील्ड में, तो भाई देख के इसको लगा यार ये क्या मजाक चल रहा है भाई, इब्राहिम लोदी ने कभी ऐसा कुछ एक्सपीरियंस किया ही नहीं था। वो तो मस्त हाथी पे बैठा हुआ था, हाथी पे बैठ करके आया था भाई अपनी तीर कमान लेकर के। उसको क्या पता था यार कि बाबर ने उसके लिए सरप्राइज रखा हुआ है। बेचारा हमारा हाथी तो हाथी है, उसको क्या पता कि सामने बॉम्ब आ रहा है, गोला आ रहा है, क्या चीज आ रही है, उसको क्या ही पता है, है कि नहीं। तो भाई होता क्या है कि जब बाबर अपने उस तोपों के गोलों से फायर करता है, ठीक है, उसके पीछे सोल्जर्स भी छुपा रखे हैं उसने, ठीक है, जो मस्त एकदम फायर करेंगे, तो जो आग जब भाई फैलती है पूरे बैटल फील्ड में, तो भाई जानवर डरेगा, हाथी डर जाएगा हमारा, तो भाई हाथी डर के पीछे भागने लगा। अब इसके चक्कर में क्या हुआ कि बहुत सारे इब्राहिम लोदी के जो सोल्जर्स थे वो हाथियों के नीचे दब के मर गए। तो अपना ही हाथी अपना नुकसान करता हुआ जा रहा है। तो इसके चलते जो स्ट्रैटेजी थी ना बाबर की, वो बहुत अमेजिंग थी यार इस पूरे बैटल ऑफ पानीपत में। और भाई इब्राहिम लोदी की स्ट्रैटेजी बिल्कुल पुराने जमाने की थी, बैठे रहे हाथी पे, बैठे रहो भाई, कोई टेंशन नहीं, बाबर आए घोड़े पे उड़ा के ले गए, है कि नहीं भाई। तो इस तरीके से क्या हुआ कि भैया बैटल ऑफ पानीपत बाबर ने जीत लिया और उसके बाद बाबर ने Mughal empire का स्टैब्लिशमेंट किया इंडिया के अंदर। चलो भाई जिंदगी अच्छी चल रही है, आगे बात करते हैं। कुछ Mughal emperors की हम लोग दास्तान सुनेंगे, कुछ Mughal emperors की बातें करेंगे, ठीक है। तो बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया पानीपत में। 1527 में बाबर ने राणा सांगा को डिफीट किया। 1527 में बाबर ने राणा सांगा को जो था वो डिफीट किया। राजपूत रूलर थे, स्ट्रांग रूलर थे, ठीक है बच्चों। चलिए खानवा के युद्ध में, ठीक है, याद रखिएगा ये हुआ था खानवा का बैटल। तो खानवा के युद्ध में राणा सांगा को इन्होंने डिफीट किया बाबर ने। फिर 1528 में जो बाकी राजपूत रूलर्स थे उनको चंदेरी के बैटल में डिफीट किया। 1528 में कहां डिफीट किया बेटा? चंदेरी के बैटल में। और अपनी डेथ से पहले आगरा और दिल्ली का जो रीजन था उस पर बाबर का अच्छा खासा रूल था। अब बाबर के बाद आते हैं इनके बेटे हुमायूं। हुमायूं की जिंदगी बड़ी तबाह है यार, क्यों, उसका रीजन बताता हूं। हुमायूं जब राजा बने तो इनके सामने आ गई सूर डायनेस्टी। सूर जो थे शेरशाह सूरी एक अफगान रूलर थे। उन्होंने क्या किया, उन्होंने फायदा उठाया कि भैया हुमायूं थोड़े वीक पड़ रहे हैं, तो इन्होंने हुमायूं को डिफीट कर दिया, हरा दिया युद्ध में, ठीक है। अब हराने के बाद क्या हुआ कि पंद्रह सालों तक भारत से Mughal empire हट गया था। कैन यू इमेजिन दैट बच्चों? एक बड़ी प्यारी सी चीज है जो हिस्ट्री में कई बार लोग मिस कर जाते हैं कि बच्चों पंद्रह सालों तक Mughal empire भारत में नहीं था।
उस टाइम पे सूर डायनेस्टी थी शेर शाह सूरी की, जो भारत को रूल कर रही थी। शेर शाह सूरी बड़े मतलब स्ट्रांग रूलर थे, हालांकि उनकी डेथ के बाद जो उनके बेटे वगैरह आए वो काफी वीक थे। 1555 में, 1555 में हुमायूं ने रिकैप्चर किया था दिल्ली और आगरा को सिकंदर सूरी को हरा करके। लेकिन देखिए किस्मत अगेन खराब है, उसके अगले साल जो थे हुमायूं मस्त कोई बुक वुक पढ़ रहे थे आराम से अपनी लाइब्रेरी के बाहर, और लाइब्रेरी की सीढ़ियों से गिरे और मर गए। तो ये भाई अपने आप में बहुत बड़ी ट्रेजेडी है कि भाई इनको राज्य का सुख ना कभी प्राप्ति नहीं हुआ, आप कह सकते हो। हुमायूं 1530 से 1540 और 1555 से 1556, ठीक है। तो ये भाई सिंपल सी चीज है। तो 1530 में हुमायूं ने जो है राज्य संभाला, ठीक है। Humayun divided his inheritance according to will of his father. जैसा इन्होंने इनके पिताजी ने कहा था कि बेटा तुम अपने राज्य को ऐसे ऐसे डिवाइड करना, हुमायूं ने वैसे ही कहा, ठीक है। जो इनके इनके ब्रदर थे, कि इनके भाई थे मिर्जा कामरान, उन्होंने अफगानों के अगेंस्ट जो हुमायूं था उनको काफी वीक कर दिया फोर्स वाइज, ठीक है। फिर शेर खान ने जो चौसा का युद्ध हुआ, दो बैटल हुए बच्चे, एक चौसा का बैटल हुआ है यहाँ पे, ठीक है, एक चौसा का बैटल हुआ है 1539 में, और एक बेटा बैटल हुआ है कन्नौज का, ठीक है। कन्नौज वाले बैटल में फाइनली हुमायूं की बैंड बज चुकी थी, तो 1540 में कन्नौज का बैटल हुआ। दोनों बैटल्स में शेर शाह सूरी ने हुमायूं को हरा दिया, और इसका रिजल्ट ये हुआ कि हुमायूं को अपना किंगडम छोड़ के भागना पड़ा, और वहां पे अगले 15 सालों तक लगभग भाई हुमायूं का राज्य नहीं बना। Mughal emperor जो थे वो हट गए, या कह सकते हैं मुगल डायनेस्टी भारत से 15 सालों तक नहीं रूल कर रही थी, हट चुकी थी, और वहां पे रूल कर रहे थे आपके अफगान यानी कि शेर शाह सूरी। ईरान में जो ईरान के राजा थे सफावीद शाह, उनसे इनको जो है काफी हेल्प मिली, और 1555 में हुमायूं ने भाई दिल्ली को रिकैप्चर किया सिकंदर सूरी को हरा करके। लेकिन दिक्कत यह है कि 1556 में हुमायूं की डेथ होती है, बहुत अनफॉर्चुनेट डेथ कि अपनी लाइब्रेरी की सीढ़ियों से गिर करके ये मर गए थे। तो हुमायूं की जो पूरी ऑटोबायोग्राफी है, जो लाइफ हिस्ट्री है, वो इनकी सिस्टर ने एक बुक में लिखी है जिसको आप हुमायूं नामा कहते हैं, ठीक है। तो इनकी बहन का नाम था गुलबदन बेगम। तो गुलबदन बेगम ने किताब लिखी है हुमायूं के ऊपर, जो बायोग्राफी हुमायूं की, जिसका नाम है हुमायूं नामा। ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा मैं आपको बता रहा हूँ, याद रखिएगा, ठीक है। इनफैक्ट दिल्ली के अंदर बच्चों हुमायूं का मकबरा भी बना है, हुमायूं की टूम भी बनी है। हुमायूं का मकबरा पहला ऐसा मकबरा था, पहले ऐसी टूम्ब थी जिसको एक गार्डन के बीच में बनाया गया। अगर आप कभी दिल्ली आइएगा तो हुमायूं का मकबरा जरूर विजिट करिएगा बेटा, वहां पे ना एक बहुत बड़ा सा गार्डन है, उसके बीच में ना हुमायूं का टूम रखा हुआ है। हालांकि इट्स अ स्ट्रक्चर, उस टाइम पे काफी भाई राजा लोग होते थे तो उनकी थोड़ी इज्जत ज्यादा होती थी, है ना। चलिए अच्छा, हुमायूं के बाद क्या होता है कि बेटा अकबर जो है वो बनते हैं अगले राजा। जब अकबर मतलब करीब 15-16 साल की एज के होते हैं जब उनको राजा डिक्लेयर कर दिया जाता है, और छोटे इनफैक्ट, ठीक है। तो उस टाइम पे अकबर के एक बड़े ही ट्रस्टेड जनरल थे, है ना, एक बड़े मिलिट्री के बड़े बढ़िया ऑफिसर थे, इनका नाम है बैरम खान। तो बैरम खान जो थे उन्होंने बड़ा सपोर्ट किया अकबर को, क्योंकि अकबर जो थे बच्चे ऑब्वियस सी बात है बहुत छोटे हैं, अब इतना छोटा बच्चा कैसे लड़ेगा। और भाई राजा बनने के बाद जो था इनको बैटल ऑफ Panipat फेस करना पड़ा, सेकंड बैटल आप जिसको कह सकते हैं, ठीक है। तो उसमें इनका युद्ध हो रहा था, तो वहां पे बैरम खान ने इनकी बड़ी मदद की। हालांकि उसके बाद से जो अकबर ने अपने आप को ग्रो किया है, जो अकबर, अकबर ने अपने आप को एनरिच किया है बच्चे, वो बहुत माइंड ब्लोइंग है। अकबर एक ऐसे मुगल बादशाह हुए हैं जिनको भारत के अंदर बहुत सारे रिफॉर्म्स के लिए माना जाता है। इन्होंने अगले अलग सेक्टर्स में जो थे काफी रिफॉर्म्स किए। दूसरी एक, एक और अच्छी बात ये थी कि एक ऐसे मुगल बादशाह थे जो कि सारे रिलीजन्स की रिस्पेक्ट करते थे। पहले क्या होता था कि अगर आप मुस्लिम नहीं हैं तो आपको अपना धर्म पालन करने के लिए, अपना रिलीजन फॉलो करने के लिए टैक्स देना पड़ता था, ठीक है, इसको आप जजिया कहते हैं, ठीक है। तो इन्होंने इस तरीके की जितनी प्रैक्टिसेस थी उसको बंद कर दिया। इनफैक्ट इन्होंने खुद का एक रिलीजन स्टार्ट किया था जिसको हम कहते हैं दीन इलाही। दीन इलाही की खूबसूरती इस बात में है बच्चों कि इन्होंने क्या किया था, दीन इलाही के अंदर जितने अलग अलग धर्म हैं उसकी जो अच्छी बातें हैं, जो गुड पॉइंट्स हैं, उसको कोलैबोरेट करके एक रिलीजन बनाया था दीन इलाही। हालांकि बहुत ज़्यादा पॉपुलर नहीं हुआ। इनफैक्ट इन्होंने एक, एक अलग सा जगह स्टार्ट किया था इबादत खाना नाम से। इबादत खाने में क्या होता था, जो अलग अलग धर्म के लोग होते थे वो आकर के डिबेट करते थे, ठीक है, आपस में डिस्कशन करते थे। लेकिन दिक्कत यह है कि भाई जब कभी धर्म पे आप डिबेट करते हैं तो बच्चे वो डिबेट एक नॉर्मल डिस्कशन से कहीं ज़्यादा हीटेड हो जाती है। जैसे ऐसे केसेस बढ़ने लगे तो उन्होंने इबादत खाना को बंद कर दिया। हालांकि जो अकबर की कॉन्ट्रीब्यूशन है बच्चे वो काफ़ी हद तक जाने जाते हैं, बहुत ज़्यादा माने जाते हैं। चलिए एक बार पढ़ते हैं अकबर के बारे में थोड़ा सा। हाँ जी, तो अकबर तेरह साल के थे, सोलह साल याद आ रहा था मेरे को, तो he was much smaller than that. तेरह ही साल के थे बच्चे, थर्टीन ईयर्स के थे। तो ये कहीं कहीं आपको ना अलग अलग देखने को मिलेगा हिस्ट्री में, थोड़ा सा डिस्प्यूटेड है, तेरह चौदह साल काफ़ी ज़्यादा मिक्सअप है। तो तेरह साल के अकबर थे लगभग, ठीक है। तो जब वो राजा बने, ठीक है। अब इनके राज्य को आप तीन पीरियड्स में डिवाइड कर सकते हो। पहला पीरियड है पंद्रह सौ छप्पन, फिफ्टीन फिफ्टी सिक्स से लेकर के फिफ्टीन सेवेंटी का। अकबर जो थे बच्चे इंडिपेंडेंट आप मान सकते हैं रीजन के अपने राजा थे। बैरम खान जिनका मैंने जिक्र किया आपसे, इनके बारे में बात की है, बैरम खान जो इनके जनरल थे, है ना, and other members of his domestic staff. Military campaigns launch की गई, ठीक है, अफगानों के अगेंस्ट, सूरीज के अगेंस्ट, ठीक है। एंड जो नेबरिंग किंगडम्स थे जैसे मालवा हो गया, गोंडवाना हो गया, ठीक है। तो इनके एक, एक भाई थे, मतलब सौतेले भाई मान लीजिए, मिर्जा हकीम, तो विद्रोह कर रहे थे एक तरीके से, वो चाह रहे थे कि भाई इनको राज्य मिल जाए, तो उनको भी इन्होंने जो था मतलब प्यार से एकदम बढ़िया तरीके से दबा दिया। अच्छा, मिर्जा हकीम जो थे उनको सपोर्ट मिल रहा था उज़्बेक्स का, और उज़्बेक्स जो हैं वो Mughals के पुराने दुश्मन हैं। तो ऑब्वियस सी बात है बच्चे, जब वो दुश्मन है तो ट्राई करेंगे कि किसी ऐसे आदमी को गद्दी पे बिठा दिया जाए जो हमारी बात माने। तो भाई मिर्जा हकीम का ये प्लान जो था लेकिन फेल हो गया, ठीक है। तो 1568 के अंदर जो सिसोदिया कैपिटल था चित्तौड़ का, उसको इन्होंने कैप्चर किया और 1569 के अंदर जो था भाई इन्होंने रणथंभौर जो है बेटा उसको कैप्चर किया, ठीक है। अच्छा, 1570 से अगर हम बात करें, 1570 से लेकर के 1585 की अगर हम बात करें, ये आपके एनसीईआरटी का ही बच्चे टॉपिक है, है ना, कुछ ऐसा बाहर से नहीं है, तो उसमें आप बहुत क्लियर तरीके से बढ़िया तरीके से देख सकते हैं। तो 1570 से 85 की अगर हम बात करें तो गुजरात के अंदर इन्होंने काफी मिलिट्री कैंपेन्स किए हैं, ठीक है, मतलब काफी सारे रीजन्स को कैप्चर किया है। साथ ही साथ बिहार, बंगाल और उड़ीसा के भी काफी क्षेत्र जो थे भाई अकबर ने कैप्चर कर लिए थे। अच्छा चलिए, 1579 और 80 के अंदर एक फिर से एक रिवॉल्ट होता है, है ना, जो कि मिर्जा हकीम की सपोर्ट में होता है, राइट, जो कि इनके हाफ ब्रदर हैं, सौतेले भाई टाइप के मान लो आप, ठीक है। फिर 1585 से लेकर 1605 तक अकबर जो है अपने एम्पायर को और एक्सपैंड करते हैं, नई नई मिलिट्री कैंपेन्स लॉन्च करते हैं, नई जगहों को जीतने का ट्राई करते हैं, ठीक है बच्चा। जैसे कंधार जो था बच्चे अफगानिस्तान वाले साइड पे, उसको इन्होंने कैप्चर किया। वहां पे सफावीद डायनेस्टी चलती थी। कौन सी डायनेस्टी? सफावीद डायनेस्टी चलती थी। तो वहां से इन्होंने कंधार कैप्चर किया, कश्मीर को अपने राज्य में मिला लिया, कश्मीर को एनेक्स किया इन्होंने, ठीक है। एंड काबुल को भी, जब मिर्जा हकीम की डेथ हो गई बच्चे, तो काबुल भी जो था वो एक ना टाइम, एक टाइम पे अकबर के एम्पायर का पार्ट बन चुका था, राइट। इनफैक्ट अगर आप डेक्कन में जाएंगे, डेक्कन यानी भारत के दक्षिणी एरिया में जाएंगे, तो वहां पे बेरार हो गया, बेरार वाली जो जगह है। इनफैक्ट अगर खानदेश की बात करें, इनफैक्ट अहमदनगर के भी जो कुछ पार्ट्स थे वो अकबर के एम्पायर में थे। तो आप जान सकते हैं कि सोच सकते हैं बच्चों, अफगानिस्तान काबुल से एक्सटेंड करते करते डेक्कन यानी दक्षिण भारत तक जो था वो अकबर का एम्पायर फैला हुआ था, राइट। तो फाइनली बच्चों इस तरीके से क्या पता चला हमको कि भाई अकबर जो थे उनका जो एम्पायर की वास्टनेस थी वो बहुत ज्यादा थी, बहुत ज्यादा। अकबर से मेरे को वो वाला डायलॉग बड़ा याद आता है, अनारकली, याद है तुम लोग को? मुगले आजम एक मूवी है बड़ी खतरनाक है ना, जब वो प्रिंस जो सलीम होते हैं इनके बेटे, जिनको बाद में जहांगीर का टाइटल मिला था, ठीक है, तो एक, एक डांसर होती है, सबको पता है इनकी फेमस लव स्टोरी है ना, कि एक डांसर होती है अकबर के दरबार में अनारकली, सलीम उसको बहुत बढ़िया मतलब बहुत लाइक करते हैं, बहुत पसंद करते हैं। लेकिन डांसर्स को बच्चे उस टाइम पे बड़ा रिस्पेक्ट नहीं मिलता था सोसाइटी में, है ना। जैसे आजकल डांसर्स को तो बहुत रिस्पेक्ट मिलती है, तो उस time dancing was not a very good thing, मतलब बहुत इज्जत के साथ नहीं देखा जाता था, है ना। तो भाई हमारे अकबर कहते सलीम तुम्हारी जरूरत कैसे हुई, अनारकली तुम्हें दीवार में चुनवा देंगे हम। तो इस तरीके से भाई डायलॉग्स बहुत सारे फेमस है ना, तो काफ़ी सारी मूवीज बन गई इस पे। अब हालांकि ये बात में कितनी सच्चाई है तो सलीम और अकबर ही बता पाएंगे, है कि नहीं। लेकिन बॉलीवुड वाले तो भाई बना ही देते हैं मूवी, है कि नहीं। चलो तो कभी भी तुम जाना ऐसे बोलना कि अनारकली, तो बेटा लेकिन देख लेना अगर मम्मी आसपास होगी ना तो पक्की बात है तुम्हारी बैंड तो बजा ही देंगे, ठीक है। <laughs> चलिए जोक्स अपार्ट, आगे बात करते हैं थोड़ी सी। अच्छा, अकबर के साथ एक चीज़ बड़ी और फेमस थी, अकबर ने पता है एक चीज कॉपी की, आपको पता है एक चीज, जो विक्रमादित्य थे ना, उनके कोर्ट में बच्चों नौ रत्न हुआ करते थे। अकबर ने उस स्टाइल को कॉपी किया। ये लोग जानते हैं कि अकबर के कोर्ट में नौ रत्न थे, लेकिन अकबर वो पहले राजा नहीं है जिनके कोर्ट में नौ रत्न हैं। नवरत्न मतलब नाइन स्पेशल मिनिस्टर्स जो अलग अलग डिपार्टमेंट्स को लीड करते हैं। जैसे उसमें एक बड़े बढ़िया सिंगर थे, इनको आप तानसेन के नाम से जानते हैं। तानसेन को संगीत सम्राट कहा जाता था, राइट। बीरबल का कहानी बहुत बार सुना होगा आपने, बीरबल की कहानियां बहुत बार सुनी कि बीरबल जो थे बहुत विटी मिनिस्टर थे, ठीक है। और बीरबल से एक आदमी बहुत चिढ़ता था, उसका नाम था मुल्ला दो प्याजा, है ना, प्याजा नाम था तो उसको मुल्ला दो प्याजा बुलाते हैं, ठीक है। इनफैक्ट मुल्ला दो प्याजा के नाम से ना बड़े बड़े मजाक बन गए। कई बार लोगों ने ये भी कहा कि भाई जो डिश बनती है ना चिकन दो प्याजा, वो मुल्ला दो प्याजा ने बनाई। हालांकि ऐसा कुछ नहीं है बेटा, है ना। तो ऐसा लोग मजाक बनाते हैं कि मुल्ला दो प्याजा एक बार खाना बना रहे थे तो उन्होंने प्याज बहुत ज़्यादा डाल दी तो उस डिश का नाम दो प्याजा हो गया। बच्चे ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, हिस्ट्री है, हिस्ट्री में लोग कई कई मजाक भी बनाते हैं, है कि नहीं। तो भाई जो ये मुल्ला दो प्याजा बड़े चलते थे। अच्छा, इनके जो फाइनेंस मिनिस्टर थे जिनका नाम है राजा तोदारमल, वो भी बड़े औसम थे भाई। उनका जो सिस्टम है ना रेवेन्यू कलेक्शन का, वो आगे तक स्टडी किया है। मतलब आप मान के चलो इवन ब्रिटिशर्स ने उसको स्टडी किया। तो आप सोच सकते हैं कि तोदारमल ने क्या मजेदार सिस्टम बनाया होगा फाइनेंसिंग का या लैंड रेवेन्यू और लैंड टैक्स जनरेट करने का, है ना। एक इनके मिलिट्री जनरल थे राजा मान सिंह, वो भी बड़े फेमस थे, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों इनके कोर्ट में ना अलग अलग तरीके के नवरत्न थे, नाइन ज्वेल्स थे, जिनको काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस देते थे, ठीक है। चलिए फिर बात करते हैं जहांगीर की। जहांगीर बच्चों जो सलीम थे, सलीम अकबर बादशाह के बेटे सलीम, सलीम तुम्हारी जरूरत कैसे हुई कि हमारे खिलाफ बगावत करो, सलीम चुनवा दिया जाएगा तुम्हें भी, है ना। तो भाई सलीम ने रिवॉल्ट कर दी थी अकबर के अगेंस्ट ही। इनके बेटे थे सलीम को जो था बाद में जाकर के टाइटल दिया गया जहांगीर का। Military campaign started by Akbar continued. Sisodia जो रूलर्स थे मेवाड़ के अमर सिंह, उन्होंने मुगल सर्विस को एक्सेप्ट कर लिया था, मुगल सुप्रीमेसी को एक्सेप्ट कर लिया था, ठीक है। एंड uh, अगर सिखों की बात करें, अहोम की बात करें या अहमदनगर की बात करें, तो ये थोड़े मजबूत राज्य थे, ठीक है। तो इनके अगेंस्ट रिवॉल्ट करना थोड़ा सा इनको भारी पड़ा, यानी थोड़ा सा इनको पावर जो थे बच्चों कैप्चर नहीं कर पाए। इसके बाद अगर हम बात करें प्रिंस खुर्रम की, तो खुर्रम को बाद में शाहजहां के रूप में माना जाता है। तो शाहजहां जो थे उनका रियल नाम था प्रिंस खुर्रम। उन्होंने भी लास्ट टाइम पे जो है काफी रिवॉल्ट किया था, रेबल किया था। सो इनफैक्ट अगर हम बात करें जहांगीर की जो बीवी थी, ठीक है, जहांगीर की जो वाइफ थी उनका नाम था मेहरुनिसा। मेहरुनिसा उनका ओरिजिनल नेम था, लेकिन बाद में उनका टाइटल चेंज करके नूरजहां रख दिया गया था। तो भाई जो जहांगीर थे वो बड़े इंप्रेस थे अपनी वाइफ से, इनफैक्ट उनके नाम के सिक्के निकलवाए थे उन्होंने, राइट। और खासकर अगर हम बात करें इनके एडमिनिस्ट्रेशन में, यानी इनके रूलिंग में, तो जो भाई हमारी मेहरुनिसा थी या कह सकते हैं जो आप नूरजहां थी, वो काफ़ी ज़्यादा बच्चों कहीं ना कहीं यहाँ पे इंपैक्ट डालती थी, इन्फ्लुएंस करती थी इनके एडमिनिस्ट्रेशन को, राइट। चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे बात करते हैं भाई शाहजहां की या कह लीजिए प्रिंस खुर्रम की। तो जहांगीर को जो है सलीम के नाम से भी जानते थे, लेटर ऑन इन्होंने टाइटल ले लिया, और आप शाहजहां को प्रिंस खुर्रम, खुर्रम के नाम से जानते थे।
ठीक है। तो भाई जो मुगल कैंपेन्स थे वो डेक्कन में यानी दक्षिण भारत वाले क्षेत्र में कंटिन्यू करते रहे, चलते रहे वो अपना मस्त एकदम। तो एक अफगान नोबल थे, एक मिनिस्टर थे, इनका नाम था खान जहान लोधी। इन्होंने रिबेल किया, इन्होंने विद्रोह किया, बट इनको हरा दिया गया। ठीक, अब कैंपेन जो थे अहमदनगर के अगेंस्ट लॉन्च किए गए। बुंदेल राज्य, बुंदेलखंड का जो राज्य है बच्चे, अगर आप एमपी वाले रीजन में जाओगे, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश का जो बॉर्डर वाला रीजन है वो बुंदेलखंड कहलाता है, राइट, बुंदेलखंड, बाघेलखंड। तो वहां के जो रूलर्स थे बच्चों, बुंदेला रूलर्स थे, वहां से ओरछा छीन लिया गया, ठीक है, उनसे बच्चों उनको डिफीट करके उनका उनका राज्य छीन लिया गया। नॉर्थ वेस्ट में अगर हम बात करें, भारत के नॉर्थ वेस्टर्न रीजन में, नॉर्थ वेस्टर्न यानी पंजाब, पाकिस्तान, इधर अफगानिस्तान वाले रीजन, तो वहां पे भाई जो बाल्ख था, बाल्ख का रीजन था जो कि उज़्बेक्स के हाथों में था, उसको भी इन्होंने कैप्चर किया, ठीक है। लेकिन कैप्चर करने के ट्राई में क्या हुआ कि वो थोड़ा सा अनसक्सेसफुल रह गए, यानी कुछ पार्ट्स जो थे भाई मुगल के हाथ में आए, लेकिन मैक्सिमम अभी भी उज़्बेक्स के पास ही थे, ठीक। एंड लेटर ऑन क्या हुआ, जो कंधार का रीजन है, कंधार अफगानिस्तान वाला साइड पे जो रीजन है, वो वापस से सफाफी डायनेस्टी ने छीन लिया मुगल से, ठीक। 1632 में फाइनली इन्होंने अहमदनगर को कैप्चर किया और अपने Mughal empire में मिला लिया, राइट बच्चों। एंड बीजापुर के साथ भी बच्चों यही किया गया कि बीजापुर के साथ थोड़ा शांति वार्ता स्टैब्लिश किया, यानी डिप्लोमेसी स्टैब्लिश की, राइट। 57-58 की बात करें तो भाई शाहजहां की जब डेथ होती है तो उनके तीन बेटे हैं, ठीक है। तो तीन बेटों के बीच में जो है जंग छिड़ जाती है कि कौन बनेगा अगला राजा। इसमें दारा शिकोह थे, है ना, औरंगजेब थे। तो बच्चों तीन बेटों के बीच में क्या होता है कि जंग छिड़ जाती है कि कौन बनेगा अगला राजा। लेकिन औरंगजेब जो थे वो सबसे स्ट्रांग थे, सबसे मजबूत थे। तो फाइनली औरंगजेब बनते हैं लास्ट पावरफुल मुगल रूलर, ठीक है, क्योंकि औरंगजेब के बाद जितने भी Mughals आए बेटा वो सारे किसी काम के नहीं है, वो सिर्फ नाम के Mughals है, काम के कोई Mughals नहीं, क्योंकि वो इतना वीक पड़ते गए, इतना वीक पड़ते गए। औरंगजेब एक आखिरी जो थे वो मजबूत बादशाह थे, मजबूत मुगल बादशाह थे, ठीक है। चलिए, हालांकि औरंगजेब की पॉलिसीज बहुत अच्छी नहीं थी। एक बड़ी, एक और बात बड़ी फेमस है भाई कि शाहजहां ने भाई मुमताज महल के लिए जो है, है ना, ताजमहल बनवाया था, तो उनकी याद में। हालांकि वो बात अलग है कि मुमताज महल जो है शाहजहां की ओनली वाइफ नहीं थी, she was one of the wives of Shahjahan, ठीक है। ऐसा नहीं कि सिर्फ मुमताज महल ही उनकी बीवी थी, नहीं भाई, उनकी बहुत सारी बीवियां थी, उनमें से एक बीवी जो थी वो आपकी मुमताज थी, ठीक है। हालांकि शाहजहां का जो लव है वो मुमताज के लिए थोड़ा ज़्यादा था कंपेरेटिवली। चलिए औरंगजेब की बात करते हैं यार। नॉर्थ ईस्ट के अंदर जो अहोम्स थे, ट्राइबल ग्रुप है अहोम्स, उनको 1663 में औरंगजेब ने डिफीट किया, ठीक है। बट फिर से उन्होंने 1680 में जो है बच्चे 1680 में रिबेल किया, यानी कि 1680 में रिवॉल्ट बैक किया, विद्रोह बैक किया।
नॉर्थ वेस्ट की अगर हम बात करें बच्चों तो इन्होंने यूसुफ जाई और सिखों के अगेंस्ट जो थी बच्चों एक जंग छेड़ी थी, विद्रोह किया था इन्होंने, लाइक अटैक किया था, लेकिन ये टेम्परेरली सक्सेसफुल थी, यानी पूरी तरीके से बहुत ज्यादा सक्सेस नहीं गेन कर पाए, ठीक है। एंड इनफैक्ट अगर मैं बात करूं जो राठौड़ राजपूत थे, है ना, मारवाड़ क्षेत्र के, राजस्थान का जो मारवाड़ एरिया बच्चे, वहां के जो राठौड़ राजपूत थे उनके इंटरनल पॉलिसीज में इंटरफेयर करने स्टार्ट कर दिया इन्होंने, जिसके चलते भाई राजपूतों ने जो था विद्रोह कर दिया मुगल से, बहुत सिंपल। तो इनफैक्ट मराठा के जो चीफ थे वीर शिवाजी, है ना, शिवाजी के अगेंस्ट भी भाई औरंगजेब ने जंग छेड़ी थी, लेकिन शिवाजी जो थे भाई, बहुत सिंपल सी बात है, जब शिवाजी को इन्होंने धोखे से आगरा बुलाया और आगरा बुला के बेइज्जती की, है ना, शिवाजी ने विरोध किया तो भाई इन्होंने कैप्चर कर लिया शिवाजी को, उनके बेटे के साथ प्रिजन में कैप्चर कर लिया। लेकिन शिवाजी शिवाजी यार मराठा एकदम मराठी मानुस है कि नहीं भाई, तो शिवाजी जो थे चकमा दे करके औरंगजेब के हाथों से निकल गए। भाई शिवाजी है वो, है कि नहीं, चल गए, अमेजिंग। तो भाई जो प्रिंस अकबर है यहाँ पे, इन्होंने औरंगजेब के अगेंस्ट जो है बच्चों रिबेल किया था, औरंगजेब के अगेंस्ट विद्रोह करने का ट्राई किया था, लेकिन इनको, और खास बात वह है बच्चे की जो इनके बेटे थे, है ना, वो औरंगजेब के अगेंस्ट क्या कर रहे थे, रिवॉल्ट करने का ट्राई कर रहे थे, विद्रोह करने का ट्राई कर रहे थे, और उनको सपोर्ट मिला था मराठास के साइड से और डेक्कन सल्तनत के साइड से, यानी दक्षिण भारत में जो छोटे छोटे किंगडम्स बने थे वो उनको काफी ज्यादा सपोर्ट कर रहे थे, ठीक है। लेकिन दिक्कत ये होती है कि भाई औरंगजेब के आगे टिक नहीं पाते हैं, तो एज अ रिजल्ट ये ईरान भाग जाते हैं, ठीक है, ईरान भाग जाते हैं साफाविद डायनेस्टी। भाई जब इनके बेटे अकबर ने, मतलब दूसरा अकबर जो है, जब विद्रोह किया औरंगजेब के अगेंस्ट, तो उन्होंने अपनी आर्मीज भेज दी। एज अ रिजल्ट क्या हुआ, जो बीजापुर का राज्य था वो इन्होंने 1685 में जो है कैप्चर कर लिया, और साथ ही साथ इसके बाद जो बच्चों गोलकोंडा का राज्य था वो इन्होंने 1687 में Mughal empire में कैप्चर कर लिया, ठीक है। तो अगर हम बात करें 1698 से औरंगजेब खुद जो थे डेक्कन के अंदर जितनी कैंपेन्स चल रही थी, मिलिट्री कैंपेन्स, उनको ओवरसी कर रहे थे, उनको लुक आफ्टर कर रहे थे, राइट। स्पेशली अगर हम मराठास की बात करें, औरंगजेब को बहुत सारी रेबेलियंस बच्चे नॉर्थ इंडिया यानी उत्तर भारत में भी फेस करनी पड़ी, सिखों के साइड से, जाट्स के साइड से, सतनामियों के साइड से, और नॉर्थ ईस्ट के जो ट्राइबल ग्रुप्स हैं यानी अहोम्स, उन्होंने भी भाई औरंगजेब के अगेंस्ट यहाँ पे विद्रोह किया था, ठीक है। चलिए, तो ये कुछ हमारे मुगल बादशाह हैं, कुछ मुगल रूलर्स हैं, इनको हम अर्ली Mughals कहते हैं। और औरंगजेब के बाद बेटा जितने भी मुगल बादशाह आए हैं उनको हम कहते हैं लेटर Mughals. क्या कहते हैं बच्चा हम लोग, उनको हम कहते हैं लेटर Mughals. तो औरंगजेब की जो डेथ है बच्चे यहाँ पे हुई है 1707 में, ध्यान रखिएगा इस चीज का, मैं लिख देता हूं आपको, औरंगजेब डाइड इन 1707।
1707 एडी, ठीक है बच्चा। चलिए, तो भाई जो औरंगजेब की डेथ हुई कब हुई है? 1707 एडी में। मान लीजिए एम एस धोनी है Mughal empire के, इनके जाने के बाद पूरी मुगल डायनेस्टी बिखर गई, ठीक है। इनके जाने के बाद जो अगले बने बहादुर शाह वन, जो अगले रूलर बने, अगले एम्परर बने, उनको हिस्टोरियंस ने शाह बेखबर कहा है, उनको पता ही नहीं चलता कि चल क्या रहा है मेरे राज्य में। तो ऐसे ऐसे बच्चे राजा हुए हैं इसके बाद, ठीक है। चलिए, अब मुगल का ट्रेडिशन क्या था सक्सेशन का, यानी कि अगर एक राजा की मृत्यु हो गई, अगर एक बादशाह मर गए तो उनके बाद अगला राजा कैसे डिसाइड हो। देखिए वेरी इंपॉर्टेंट, ये प्राइमोजेनेचर के रोल में बिलीव नहीं करते थे। प्राइमोजेनेचर का मतलब होता है कि अगर एक राजा मर गया, उसके दो बेटे हैं, एक छोटा बेटा एक बड़ा बेटा है, तो बाय डिफॉल्ट बड़ा बेटा ही राजा बनेगा, ठीक है, अगला राजा बनेगा। ये प्राइमोजेनेचर का रूल है, ठीक है, जो कि भाई Mughals फॉलो नहीं करते थे। इनफैक्ट बच्चों ये तिमुरी डायनेस्टी, यानी जो तिमुर, जो उनके मम्मी के साइड वाला डायनेस्टी है, वहां का जो रूल है, जिसको आप कहते हैं बच्चों कॉपर्सनरी, ठीक है, तो वहां का जो कॉपर्सनरी रूल है, यानी कि जो राज्य है वो सारे भाइयों में इक्वली डिवाइड होगा, इस रूल को फॉलो करते थे, राइट। तो जो हमारा प्राइमोजेनेचर का रूल है वो ये कहता है कि जो बड़ा बेटा है वही अगला राजा बनेगा, तो उसको फॉलो नहीं करते थे। ये फॉलो करते थे कॉपर्सनरी इनहेरिटेंस को, जिसका मतलब है कि भाई जो राज्य है वो अलग अलग भाइयों में इक्वली डिवाइड होगा, division of inheritance among all the sons, ठीक है। चलिए, अब मुगल ट्रेडिशंस कितने सक्सेसफुल थे, कैसे कैसे हम लोग आगे बात करते हैं, लेट्स डिस्कस इट। भाई जो मुगल रूलर्स थे उन्होंने लगातार जितने भी ऐसे रूलर्स हैं, जितने भी ऐसे रूलर्स हैं जो Mughals की डोमिनेंस को नहीं मानते, Mughals के पावर को एक्सेप्ट नहीं करते, उनके अगेंस्ट इन्होंने रिवॉल्ट किया, उनके अगेंस्ट इन्होंने भाई युद्ध लड़ा। सिंपल सी बात है, या तो मुगल की पावर को एक्सेप्ट करो या तो मुगलों के साथ युद्ध करो। और सिंस मुगल आर्मी काफी पावरफुल आर्मी थी, जो अर्ली मुगल रूलर्स थे वो भी काफी मजबूत थे, तो बहुत सारे राज्यों के साथ इन्होंने युद्ध करके उनको कैप्चर किया। अब हाउएवर जब वो पावरफुल होते गए भाई, जब जितने जब Mughals जो थे वो ज्यादा पावरफुल होते गए, तो कुछ राजपूत ऐसे थे जिन्होंने भाई मुगल एक्सेप्टेंस को मान लिया, यानी मान लिया कि भाई मुगल हमसे पावरफुल हैं, मुगल राज्य को समझ मतलब एक्सेप्ट कर लिया, राइट। लेकिन बहुत सारे राजपूत ऐसे थे बच्चे जिन्होंने इस चीज को नहीं मारा, ठीक है। अच्छा, अगर आप देखें हिस्ट्री उठा करके तो बच्चे बहुत सारे राजपूत फैमिलीज ऐसे भी हुए हैं जिनकी डॉटर्स जो हैं, जिनकी बेटियां बच्चे, इनके बीच में बेसिकली मैरिटल टाइज भी थे, है ना। जैसे Mughal emperors और राजपूत, बहुत सारे राजपूत फैमिलीज ऐसे हैं जिन्होंने आपस में मतलब मैरिटल टाइज, मैरिज के रिश्ते बनाए हैं, ठीक है। लेकिन बहुत सारे राजपूत ऐसे हैं जो भाई जिनके लिए उनका सम्मान बहुत ऊंचा था, बहुत ज़्यादा ऊपर था, बहुत ब्रेव थे, वो कभी Mughals के आगे झुके ही नहीं यार, कभी नहीं झुके ना उन्होंने कोई मुगल एक्सेप्टेंस को माना, राइट। युद्ध किया लेकिन झुके नहीं। तो मेनी रेजिस्टर, फॉर एग्जाम्पल अगर मेवाड़ के सिसोदिया राजपूतों की बात करिए तो इन्होंने मुगल अथॉरिटी को एक्सेप्ट करने से मना कर दिया था। उसके बाद क्या होगा बच्चे, युद्ध होगा। तो युद्ध में हालांकि बच्चे हार गए, लेकिन उसके बाद भी जो Mughals थे उन्होंने इनकी ब्रेवरी को रिस्पेक्ट किया और इनके जो एरियाज थे वहां पे इनको अधिकार करने का राइट दे दिया, ठीक है। तो ऐसे एरियाज जहां पे राजपूत रूल कर रहे थे इनको वतन जागीर कहा जाता है। जागीर का मतलब होता था एक लैंड का, एक भूमि का बड़ा सा एरिया, ठीक है। तो बेसिकली ऐसे राजपूत जो बच्चे इंडिपेंडेंटली अपने एरिया में रूल कर रहे हैं तो उनके लैंड एरियाज को हम कहते थे वतन जागीर। क्या बोलते थे बच्चों? वतन जागीर, ठीक है। ध्यान रखिएगा इस चीज का बढ़िया तरीके से। चलिए, तो Mughals के बाद एक चीज बड़ी अच्छी थी, वो बड़ी सही थी कि भाई जिसको ये हराते थे उसकी बेइज्जती नहीं करते थे। अगर मैं किसी को हराऊं, हराने के बाद उसके ब्रेवरी का सम्मान करूं, रिस्पेक्ट करूं, तो बच्चे मैं अपने दुश्मन को मैं दोस्त बना लूंगा, बहुत नॉर्मल सी बात है। और यही जो पॉलिसी है ब्यूरोक्रेसी की बच्चे Mughals के फेवर में खेलती थी, यानी Mughals जो थे इसके चलते बहुत पावरफुल हो गए। अब मान लीजिए Mughals ने किसी के साथ युद्ध किया, युद्ध करने के बाद उसको हरा दिया, हराने के बाद अगर उसके साथ टॉर्चर करेंगे, बेइज्जती करेंगे तो बच्चे और दुश्मन पैदा होंगे। लेकिन अगर आपने उसकी रिस्पेक्ट की, भाई उसको एक सर्टेन एरिया दे दिया कि चलिए आप रूल करिए हमारे साइड से, हमारे नाम पे आप रूल करिए, तो भाई वो आदमी क्या हो जाएगा, आपका फैन हो जाएगा, है ना, या कह सकते हैं आपका दोस्त बन जाएगा। तो ये जो पॉलिसी थी ये Mughals को काफी ज्यादा बेनिफिशियल साबित होती थी। लेकिन हालांकि सारे केसेस में पॉसिबल भी नहीं है, कुछ केसेस में दुश्मन बन भी जाते थे, because balance maintain करना अच्छी चीज है, लेकिन कब तक मेंटेन रहेगा ये अपने आप में एक टास्क है, ठीक है। चलिए, अब क्या होता है बच्चों, जो Mughal empire आपका वो एक्सपैंड करना शुरू होता है, धीरे धीरे काफी बड़ा हो जाता है। पहले दिल्ली से आगरा तक था, अभी क्या है काफी ज्यादा बड़ा होने लगा। तो भाई जब बड़ा होने लगेगा तो इस बड़े एम्पायर को मैनेज करने के लिए भी काफी सारे लोग चाहिए होंगे। तो इन्होंने बच्चे मल्टीपल डाइवर्सिटी के लोगों को अपने एम्पायर में अलग अलग पोजीशंस पे रख लिया था भाई, रिक्रूट किया था। जैसे फॉर एग्जाम्पल Mughals ने टर्किश नोबल्स को भी रखा था जिनको तुरानीज कहते हैं, ठीक है। उसके बाद इन्होंने ईरानियंस को भी जॉब पे रखा, इंडियंस को भी नौकरी दी, मुस्लिम्स को भी रखा, अफगानी लोगों को भी रखा, राजपूत्स को भी रखा, मराठाओं को रखा, ठीक है, एंड कुछ और ग्रुप्स, ठीक है। तो बच्चों कुछ लोगों ने क्या किया कि Mughals में एक प्रोफाइल होती थी, मुगल एडमिनिस्ट्रेशन में एक प्रोफाइल होती थी, एक पोस्ट होती थी, इसको हम मनसबदार कहते थे। क्या बोलते थे बेटा? मनसबदार कहते थे, ठीक है। बहुत सिंपल सी बात है, मनसब का मीनिंग होता है किसी प्रकार का रैंक। जैसे आप अगर आर्मी की बात करें बच्चे तो आर्मी में जनरल होते हैं, कर्नल होते हैं, ब्रिगेडियर होते हैं ना, ऐसी पुलिस में एसएसपी होते हैं, एसपी होते हैं। तो वैसे ही बच्चों Mughals के अंदर भी एडमिनिस्ट्रेशन में जो मनसबदारी का पोस्ट था उसका मीनिंग होता है कि एक मनसबदार की सर्टेन रैंक है मुगल एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर, ठीक है। अब ये एक तरीके का ग्रेडिंग सिस्टम था जो कि Mughals यूज करते थे, ठीक है। इससे क्या पता चलता था, रैंक पता चलती थी कि एक आदमी की रैंक कितनी है एडमिनिस्ट्रेशन में, उसी के हिसाब से उसकी सैलरी डिसाइड होती थी और उसी हिसाब से उसकी मिलिट्री रिस्पॉन्सिबिलिटी भी थी। तो भाई मनसबदार का काम था कि मिलिट्री सप्लाईज को मेंटेन करना। और जैसे हमारे मिलिट्री सिस्टम में आज बच्चों भारत में अलग अलग रैंक होती है ना, आप कैप्टन होते हैं, आप ब्रिगेडियर होते हैं, आप कर्नल होते हैं, आप लेफ्टिनेंट होते हैं, आप जनरल बनते हैं, तो अलग अलग रैंक आपकी सैलरी आपके बेनिफिट्स को डिसाइड करेगी और आपके जिम्मेदारी यानी कि रिस्पॉन्सिबिलिटीज को भी डिसाइड करेगी। ऐसे Mughals के सिस्टम में भी मनसबदार करके एक रैंक था, ठीक है। तो जो मनसबदार होता था उसकी एक सर्टेन रैंक होती थी, जितनी हाई रैंक होगी उतनी ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी और उतनी ही ज्यादा सैलरी, राइट बच्चों। चलिए, तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे जो रैंक एंड सैलरी थी उसको डिफाइन किया जाता था एक न्यूमेरिकल वैल्यू से, ठीक है, जिसको आप कहते थे जात। जात क्या थी? एक इंसान की रैंक थी, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर किसी की जात जो है बच्चे वो पांच हजार है तो यानी वो काफी ज्यादा हाई रैंकिंग ऑफिसर है, ठीक है। तो बहुत सिंपल सी बात है, जो आपका जात का नंबर है वो डिफाइन करेगा कि आपकी सैलरी कितनी होने वाली है और आपकी क्या बच्चे रिस्पॉन्सिबिलिटी होने वाली है, ठीक है। तो Z A T is actually the rank term. जैसे हम लोग यहाँ बोलते हैं ना कि फर्स्ट रैंक आई है आपकी क्लास में, सेकंड रैंक आई है, या जब आप कंपटीशन देते हो तो आपके लिए ए I R होता है, ऑल इंडिया रैंक, जो डिसाइड करती है कि आप कितने ऊंचे प्रोफाइल पे हो, है कि नहीं भाई? सिंपल सी बात है। तो ऐसे ही इनका जो रैंक था उसको हम जात कहते थे। तो जितना ज्यादा जात का नंबर होगा उतना ही ज्यादा आपकी सैलरी होगी और उतनी ज्यादा आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होंगी, ठीक है। तो इस तरीके से भाई ग्रेडिंग की जाती थी। लार्जर इज सैलरी. तो मनसबदार के बच्चों मिलिट्री रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि दैट वो एक स्पेसिफिक नंबर ऑफ सवार या फिर कैवलरी मैन को जो है वो हायर करेगा, रिक्रूट करेगा और उनकी सैलरी वगैरह वही मैनेज करेगा, ठीक है। यानी उसका काम था कि भाई आर्मी के लोगों को रिक्रूट करना, आर्मी के लोगों को भर्ती करना, एक आर्मी मेंटेन करके रखना और जब जरूरत पड़ेगी Mughal emperor को तो उस आर्मी की सप्लाई देना, ठीक है। इस तरीके से काम बांट दिया गया था। अच्छा, एक मजेदार बात बच्चों ये है कि जो इनके हॉर्सेज होते थे ना उनकी ब्रांडिंग की जाती थी, ठीक है। हॉर्सेस का ब्रांडिंग मतलब हॉर्सेस को आपने देखा होगा ना, हॉर्सेस के आगे ऐसा प्रॉपर पट्टा सा लगा होता है उनकी आंखों के पास, ठीक है। तो स्पेशल टाइप के साइन से उनको मार्क किया जाता था, इसको हम कहते हैं ब्रांडिंग ऑफ हॉर्सेस या दाग व चेहरा, दाग चेहरा कहते थे, ठीक है। दाग चेहरा कह लीजिए या फिर ब्रांडिंग ऑफ हॉर्सेस, जिससे पता चलता था कि इस मनसबदार की ये वाली आर्मी है, ठीक है। कैसे पता लगाओगे अदरवाइज सारे घोड़े तो सिमिलर देखेंगे, तो आपको पता लगाने के लिए बड़ा जरूरी है कि कोई मार्क बनाया जाए, कोई चिन्ह बनाया जाए, तो वो होती है ब्रांडिंग ऑफ हॉर्सेस, ठीक है। तो पता चलता था कि भैया इस मनसबदार की जो है ये वाली आर्मी है या ये वाली ट्रूप है, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं ब्रांडिंग प्रोसेस। चलिए, अच्छा, अब क्या था कि मनसबदार ही अपनी सैलरी, जो सोल्जर्स होते थे जो मनसबदार के अंदर आते थे भाई उनकी सैलरी वगैरह ये अपनी मैनेज करता था, सिंपल एज that, ठीक है। अब क्या है बच्चों कि जो मनसबदार की सैलरीज है वो हाई सैलरीज है, ठीक है। बहुत सिंपल सी बात है, अगर जो छोटे मोटे सोल्जर है उनको तो कैश पेमेंट हो गई, लेकिन जो बड़े बड़े मनसबदार है उनको कैश देना तो बहुत मुश्किल है। कितना, अब मान लीजिए आज के हिसाब से, अगर मान लीजिए आज के ज़माने को कंपेयर करें, अगर एक मनसबदार की सैलरी पाँच दस लाख रुपए पर मंथ होगी तो उस ज़माने में पाँच दस लाख रुपए कैश देना बहुत बड़ा टास्क था। तो इंस्टेड ऑफ दैट ये क्या करते थे, इनको बड़ी बड़ी ज़मीनें दे देते थे, जिसको आप कहते हो जागीर। क्या कहते हैं बेटा इसको हम? जागीर। तो ये क्या करते थे कि इनको बड़ी बड़ी ज़मीनें जो थे दे देते थे और इन जागीरों से जितना भी टैक्स कलेक्ट होता था वो एक मनसबदार की सैलरी होती थी, ठीक है।
तो क्या किया जाता था बेटा, मनसबदार को इन्होंने पेमेंट के तौर पे बड़ी सी जमीन दे दी, ठीक है। अब उस जमीन पे जो भी टैक्स आ रहा है वो सारा का सारा भाई मनसबदार एज अ सैलरी रख सकता है। तो इन जमीनों को हम कहते थे जागीर्स, राइट। अच्छा, तो इंपॉर्टेंट बात यह है कि बच्चे ये जमीन पे इनका बस इतना हक होता था कि जितना भी टैक्सेशन आ रहा है वो भाई जो है ये अपना रख लेंगे। ऐसा नहीं कि जमीन के मालिक बन गए, जमीन भाई Mughals को ही बिलोंग कर रही है, लेकिन उन्होंने इनको दे रखी है कि आपको हक दे दिया कि इस जमीन से जो भी टैक्स आएगा वो आप अपने पास रख लीजिएगा in the form of salary, क्योंकि भैया इतना कैश हम पे नहीं कर पाएंगे। तो ये कहलाते हैं आपके जागीर्स, ठीक है बच्चा लोग। चलिए आगे पलटते हैं, अगले पन्ने पे चलते हैं हम लोग। Now in fact जो मनसबदार होते थे बच्चे वो खुद अलग अलग जगह पे पोस्टेड होते थे। ऐसा नहीं होता कि वो अपनी जागीर पे पोस्टेड होंगे, वो उनकी पोस्टिंग अलग अलग जगह पे, बस जो रेवेन्यू आएगा, जो इनकम आएगी वो उनकी इनकम है, ठीक है। और उसी से उसको सब मैनेज करना है, मतलब जो उनके ट्रूप्स की सैलरी, जो सोल्जर्स की सैलरी, वो सारा कुछ मनसबदार मैनेज कर रहा है, ठीक है। अगर अकबर की बात करें, अकबर के रूल के टाइम पे कि जो जागीर्स थी उनको प्रॉपर एसेस किया जाता था, यानी कि मेजर किया जाता था, उनका प्रॉपर मेजरमेंट किया जाता था, जिससे कि उनके जो टैक्सेस हैं उनको फिक्स किया जा सके, ठीक है। And that was somewhat similar to a salary of mansabdar. However जब औरंगजेब आए बच्चे तो उनके रूल के टाइम पे जो था काफी ज्यादा बदलाव आ गए इस पूरे फिलॉसफी में, इस पूरे सिस्टम में। क्यों आए ऐसे, चलिए देखते हैं एक बार फटाफट से, है ना। ड्यूरिंग दिस टाइम जो एक्चुअल रेवेन्यू था that was often less than the granted sum, ठीक है। बहुत सिंपल सी बात है कि अगर हम बात करें कि जो औरंगजेब के टाइम पे जितना बोला गया है कि आपको सैलरी देंगे, उसके कंपैरिजन में जो एक्चुअल टैक्स आता था वो काफी कम था। यानी मैंने बोला कि मैं आपको पांच लाख रुपए सैलरी दूंगा पर मंथ की, लेकिन मिल आपको सिर्फ तीन ही लाख रुपए रही है। तो ये ऐसी कहानी जो है औरंगजेब के टाइम पे थोड़ी ज्यादा होने लगी, है ना। इनफैक्ट अगर मैं बात करूं जो मनसबदार का नंबर था वो भी काफी ज्यादा बढ़ गया, है ना। तो नंबर ऑफ मनसबदार पहले कम हुआ करते थे, अब वो काफी ज्यादा हो गए। एज अ रिजल्ट बच्चे क्या हुआ, जो वेटिंग पीरियड था वो बहुत ज्यादा हो गया। अब पहले क्या है, कम लोग हैं तो इनफ अमाउंट है सबके लिए, इनफ जागीरें हैं सबके लिए, इनफ जमीन है। लेकिन जब मनसबदार ज्यादा बढ़ जाएंगे, जब उनका नंबर बढ़ जाएगा, तो बेटा जागीरें भी तो कम पड़ेंगी, तो आपको वेट करना पड़ेगा कि आपको जागीर मिले, है ना, तब आप अपना सैलरी निकाल पाओगे। तो भाई ये चीजें जो है काफी ज्यादा कॉम्प्लिकेट होने लगी during the time of Aurangzeb, ठीक है। तो एज अ रिजल्ट कि इसके चलते बहुत सारे बच्चे जो जागीरदार थे उनके नंबर में भाई कमी आती गई। और इनफैक्ट होता क्या था, जब इतनी जागीर को लेके इतनी ज्यादा मारा मारी थी, तो जब भी जिसको जागीरी मिलती थी वो ट्राई करता था कि उससे मैक्सिमम टैक्स, मैक्सिमम इनकम निकाल सके।
राइट। सो औरंगजेब जो था भाई इन सारी चीजों को कंट्रोल नहीं कर पा रहा था, and as a result of that जो फार्मर्स थे वो सबसे ज्यादा सफर करते थे। अब आप सोच रहे हो कि सर फार्मर्स क्यों सफर करते थे, इसका बहुत सिंपल सा रीजन है बच्चों। जो जागीरें होती थी ना बेटा, ये जो बड़ी बड़ी जमीनें होती थी, इस पर टैक्स कैसे आएगा जब इसको आप किसी को दोगे रेंट पे काम करने के लिए? तो भाई ये लोग क्या करते थे, किसानों को दे देते थे भाई रेंट पे काम करने के लिए, आप लोग करो खेती बाड़ी करो, बस हमको सर्टेन टैक्स पे करते रहना, ठीक है। तो इस तरीके से इनको यहाँ से टैक्स मिलता था। लेकिन दिक्कत क्या थी कि जब मारामारी बढ़ गई, यानी मनसबदार बहुत ज्यादा हो गए, जागीरें हो गई कम, तो जिसको जागीर मिलेगी वो ट्राई करेगा कि भाई हम अपनी सैलरी निकाल पाए, मैक्सिमम प्रॉफिट कमा पाए। तो इस चक्कर में जो बेचारा किसान था वो पिसना शुरू हो गया। और मजे की बात यह है कि औरंगजेब के बस के बाहर की बात हो गई इन सारी चीजों को कंट्रोल करना, राइट। चलिए आगे बात करते हैं, जब्त और जमींदारों की बात करते हैं। जमींदार कौन है बच्चे? एक जमीन का मालिक। बहुत सिंपल सी बात है, मेरे पास एक जमीन है, मैं उसका मालिक हूं, तो मैं कहलाऊंगा आपका जमींदार। चलिए अब देखिए, अगर मुगल रूलर्स की बात करें तो इनका जो मेजर सोर्स था इनकम का, मेजर सोर्स इनकम का वो क्या था बच्चों? टैक्स लगाना on the produce of peasantry. Peasantry का मतलब है यहाँ पे फार्मर्स, यानी फार्मर्स ने जितना उगाया, फार्मर्स ने जितना खेती बाड़ी किया, जितना सामान उगाया, उस पर जो टैक्स लगाया जाएगा वो मुगल रूलर्स का मेजर सोर्स ऑफ इनकम है। ठीक, कुछ टैक्सेस जो थे बच्चे फार्मर्स देते थे, ठीक है। फार्मर्स क्या करते थे कि जो विलेज का, गांव का जो सर, सरपंच होता था, मुखिया होता था, उसको ये टैक्सेस जाके जमा कर देते थे और वो आगे जाके Mughal emperor को दे देता था, ठीक है। बहुत सिंपल है। तो Mughal emperor को जो टैक्स देता था आदमी, या फिर गांव का जो मुखिया था उस टाइम पे, या आप कह सकते हो जो बड़े-बड़े जमीनों को मालिक थे उस टाइम पे, उनको कहा जाता था जमींदार, ठीक है, बाय the Mughals. तो तोदारमल जिनकी मैं बात कर रहा था भाई, अकबर के फाइनेंस मिनिस्टर, उनका लैंड रेवेन्यू सिस्टम जो है ना बड़ा माइंड ब्लोइंग है भाई। उन्होंने एक सिस्टम स्टार्ट किया था जहां पे लैंड की क्वालिटी को देख करके, उसके लेंथ को देख करके प्रॉपर मेजरमेंट किया जाता था, उसके बाद ही उस पर टैक्स डिसाइड होता था, राइट बच्चों। He took a careful survey of crop yields की क्रॉप का कितना प्रोडक्शन हो रहा है, कितना आउटपुट आ रहा है, क्या दाम में बिक रहा है, कितना एरिया जो है कल्टीवेट किया जा रहा है। इन्होंने 10 साल का प्रॉपर रिकॉर्ड निकाला, प्रॉपर 10 साल तक सर्वे किया, है ना, प्रॉपर रिसर्च बेस्ड। तो इनका जो सेटलमेंट था वो प्रॉपर रिसर्च बेस्ड सेटलमेंट था, ऐसा नहीं कि हवा में कुछ भी लगा दिया, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, प्रॉपर सर्वे किया, और सर्वे करने के बाद जो डेटा आया, जो भी इनके हाथ में इनपुट आया, उसके बेसिस पे टैक्स को फिक्स किया गया। हर क्रॉप के लिए, अलग-अलग क्रॉप के लिए कैश में आपको टैक्स पे करना पड़ेगा based upon this entire data, ठीक है। जो प्रोविंस था, प्रोविंस का मतलब है यहाँ पे जो स्टेट था उसको अलग-अलग टैक्स सर्कल्स में इन्होंने बांट दिया था, ठीक है। और हर एक का जो था अपना एक अलग रेवेन्यू रेट था, अपना एक अलग टैक्स स्लैब था, डिपेंडिंग अपॉन। अब कोई एरिया जो है बहुत उपजाऊ एरिया है, बहुत फर्टाइल एरिया है, जहाँ पे अच्छी खेती बाड़ी होती है, तो बच्चे वहाँ पे टैक्सेस भी थोड़े ज़्यादा हो सकते हैं क्योंकि वहाँ पे किसान पे कर पाएगा। अब एक ऐसा एरिया जहाँ पे खेती बाड़ी का बहुत कम चांस है, तो बच्चे वहाँ अगर टैक्स हाई हो जाएगा तो किसान नहीं पे कर पाएगा। तो हर एक जो प्रोविंस था, जो इनका स्टेट था किंगडम का, उसको अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया था और हर एक पार्ट का अपना एक टैक्स स्लैब था वहां पे, है ना, तो अपना एक अलग टैक्सेशन सिस्टम था, राइट। तो बच्चों बहुत सिंपल सी बात है, revenue rates for individual crops revenue system, और इसको हम कहते हैं जब्त सिस्टम। क्या कहते हैं बच्चे इसको? हम कहते हैं जब्त सिस्टम, यानी जहां पे जमीन का प्रॉपर सर्वे किया गया, प्रॉपर नापा गया, उसको देखा गया कि कितना प्रोडक्शन है, उसके हिसाब से भाई अलग अलग एरियाज का हमने टैक्स सेट कर दिया। ये कहलाता है आपका जब्त सिस्टम, राइट बच्चों। That was prevalent in areas जहां पे मुगल जो थे एडमिनिस्ट्रेटर्स प्रॉपर सर्वे करते थे लैंड का, right, and keep very careful accounts. हालांकि अगर हम बात करें गुजरात और बंगाल में, ऐसी जगहों पे ये चीज थोड़ी सी फेल हो गई, राइट। चलिए आगे बात करते हैं भाई जमींदारों की थोड़ी सी। तो भाई कुछ एरियाज में जो जमींदार थे ये अपनी मनमानी चलाते थे, ठीक है, एक्सरसाइज मोर पावर। तो ऐसे केसेस में क्या होता है भाई कि बहुत सिंपल सी बात है कि जो मुगल एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं वो ऑब्वियस सी बात है विरोध करेंगे। कुछ एरियाज में जमींदार की पकड़ बहुत ज़्यादा थी, तो जमींदार क्या करता था, अपनी मनमानी चलाता था, जो मन में आता था वैसा करता था, ठीक है। तो एज अ रिजल्ट क्या हुआ बच्चे, वो जो एक्सप्लॉयटेशन था, है ना, बहुत सिंपल सी बात है भाई, Mughals भी इस चीज़ को रिटेलिएट करेंगे, Mughals भी विद्रोह करेंगे। तो कई बार ऐसा भी होता था कि Mughals जो थे इनसे बहुत ज़्यादा डिमांड करते थे, तो जब ज़्यादा डिमांड करेंगे और ये पूरी नहीं कर पाएंगे तो एक टाइम ऐसा आएगा कि भैया फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे, तो इनको लगेगा यार विद्रोह करना चाहिए, रेबल करना चाहिए। तो ऐसे रेबेलियंस भी जो है काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलते हैं, ठीक है। इनफैक्ट कई बार ऐसा भी हुआ है कि अगर ज़मींदार और जो फार्मर है वो सेम कास्ट का है, है ना, वो सेम कास्ट का है, तो उन्होंने मिल करके मुगलों के अगेंस्ट अटैक किया, ये भी आपको देखने को मिलता है इतिहास के अंदर, ठीक है। इनफैक्ट अगर हम बात करें जो पेजेंट रिवॉल्ट्स थे, जो फार्मर रिवॉल्ट्स थे, इन्होंने Mughal empire की जो नींव थी उसको काफी ज्यादा हिला दिया था। खासकर सेवनटीन सेंचुरी की अगर हम बात करें, सिक्सटीन हंड्रेड के आगे वाला टाइम, तो जो Mughal empire की नींव है ना उसको भी कई बार इन्होंने हिलाना शुरू कर दिया। क्योंकि होता क्या है बच्चे, जब युद्ध होता है, जब विद्रोह होते हैं, तो आपको फोर्स का यूज करना पड़ता है, और बार बार फोर्स यूज करने में क्या होगा, आपका एनर्जी भी वेस्ट होगा, आपके रिसोर्सेज भी वेस्ट होंगे, राइट। तो जब बैक टू बैक यहाँ पे रेबेलियंस होने लगे तो कहीं ना कहीं Mughal empire जो था थोड़ा कमजोर पड़ना स्टार्ट हो चुका था, राइट। चलिए अकबर की पॉलिसीज को डिस्कस करते हैं बच्चे, अकबर की पॉलिसीज की बातें करते हैं एक बार। Let's talk about Akbar's policies, ठीक है। चलिए तो भाई जो एडमिनिस्ट्रेशन था अकबर का उसको प्रॉपरली डिस्क्राइब किया गया है अकबरनामा बुक के अंदर, ठीक है। अकबरनामा बुक में एक प्रॉपर डिस्क्रिप्शन दिया गया है, उसका जो लास्ट वॉल्यूम है एन ए अकबरी का, उसमें बताया गया कि अकबर का जो एम्पायर था वो किस तरीके से चलता था, कैसे काम करता था, राइट बच्चा। जैसे अकबर का जो एम्पायर था उसको कई सारे प्रोविंसेस में डिवाइड किया हुआ था, यानी स्टेट्स में डिवाइड किया हुआ था, जिसको आप सूबा कहते थे। क्या कहते थे? सूबा। बच्चे जैसे भारत है, भारत को बहुत सारे स्टेट्स में डिवाइड किया हुआ है, अलग अलग स्टेट्स हैं भारत के, है ना, तो इसको हम स्टेट कहते हैं। तो उस जमाने में इनको सूबा कहते थे। क्या कहते थे बच्चों? सूबा, राइट। और इस सूबे का जो मिनिस्टर होता था उसको कहते थे सूबादार।
तो इसके पास पॉलिटिकल और मिलिट्री दोनों फंक्शंस थे। यानी समझ लीजिए एक तरीके से जैसे हमारे स्टेट के सीएम है, उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ जी हैं, है ना, दिल्ली के केजरीवाल हैं, तो अलग अलग स्टेट के सीएम हैं। तो वैसे ही इस जमाने में क्या हुआ करता था कि जो सूबा थे उनको हेड करता था सूबेदार, जिसके पास पॉलिटिकल पावर भी थी और मिलिट्री पावर भी थी, ठीक है, दोनों ही काम थे इसके पास। फिर हर एक प्रोविंस का एक फाइनेंशियल ऑफिसर था जिसको आप दीवान कहते थे, ठीक है। तो पुराने जमाने में Mughals के टाइम पे जो जो फाइनेंस डिपार्टमेंट था ना, जिसको आप फाइनेंस मिनिस्ट्री के नाम से जानते हैं आज, उस टाइम पे दीवान कहा जाता था इनको। क्या कहा जाता था बेटा? दीवान कहा जाता था, ठीक है, जो फाइनेंस संभालते थे, ठीक है। तो ये was supported by other officers like military pay master. तो भैया जो मिलिट्री की सैलरी देता था, जो मिलिट्री कमांड करता था, उसको बख्शी कहते थे, है ना। जो रिलीजियस और चैरिटेबल काम करता था, धर्म वर्म से रिलेटेड काम करता था, चैरिटी करता था, उसको कहते थे सदर। जो मिलिट्री कमांडा कमांडर्स थे उनको कहते थे फौजदार, ठीक है। जो मिलिट्री को कमांडर्स थे, जो इंटरनल कमांडर्स थे, उनको हम कहते थे फौजदार। और साथ ही साथ बच्चे जो पुलिस के कमांडर थे, पुलिस के कमांडर जैसे आपके पुलिस इंस्पेक्टर होते हैं, तो उनको हम कहते थे कोतवाल। क्या कहते थे बच्चों? कोतवाल। बहुत ही सिंपल है। फाइनेंस मिनिस्टर कौन हुए? दीवान हुए। आपके पूरे जो सूबा है, जो प्रोविंस स्टेट है, उसके कौन हेड हुए? सूबेदार हुए, ठीक है। फाइनेंस वाले कौन हुए? दीवान हुए। मिलिट्री के जनरल कौन हुए? बख्शी हुए या फिर मीर बख्शी हुए, ठीक है। जो रिलीजियस अफेयर्स, धर्म वगैरह रिलेटेड, चैरिटी रिलेटेड काम करते हैं, ठीक है, उनको क्या बोलते हैं हम? सदर कहते थे। मिलिट्री के जो इंटरनल कमांडर्स थे उनको हम क्या कहते थे? फौजदार कहते थे। और अगर हम लोग पुलिस की बात करें तो भैया जो पुलिस के कमांडर थे, पुलिस के हेड थे, जैसे आजकल पुलिस इंस्पेक्टर वगैरह होते हैं, तो उस टाइम उनको हम कोतवाल कहते थे, ठीक है। इनका काम था लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना। चलिए आगे बात करते हैं भाई। जो अकबर के नोबल्स थे उनके पास बहुत बड़ी आर्मी थी, ठीक है, एंड उनको साथ ही साथ जो फंडिंग थी बच्चे, रेवेन्यू था, वो भी काफी अच्छा खासा मिलता था, काफी मजबूत पैसे मिलते थे बढ़िया वाले, ठीक। सो जब ये लोग एम्परर के लॉयल थे, यानी राज के प्रति वफादार थे, लॉयल थे, right. But at the end of seventeen century क्या होता है, बहुत सारे ऐसे नोबल्स हैं, बहुत सारे ऐसे मिनिस्टर्स हैं जो कि अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर लेते हैं। उनको देखने को मिलता है कि भैया मुगलों के अंदर अब दम नहीं बचा, मुगल बिरयानी में कुछ बचा नहीं है अब, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, अपने आप को इंडिपेंडेंट, स्वतंत्र डिक्लेयर करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है भाई हम अपना राज्य चलाएंगे, कोई टेंशन नहीं है, राइट। और फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें बच्चे, had independent network loyalties to empire weakened by self interest. Akbar जब फतेहपुर सीकरी में थे, 1570 की बात है, जब अकबर फतेहपुर सीकरी के अंदर थे, एक टाउन था जो इन्होंने बनाया था, ठीक है, तो इन्होंने रिलीजन के बेसिस पर डिस्कस करना स्टार्ट किया। इसी को मैं कह रहा हूं इबादत खाना। फतेहपुर सीकरी में अकबर ने एक इबादत खाना खोला था जहां पे अलग अलग धर्म के जो गुरु थे, ठीक है, अलग अलग धर्म के जो स्कॉलर्स थे, वो आते थे और आकर के डिस्कशन करते थे, डिबेट करते थे। जैसे जेसूट्स होते हैं बच्चे जो क्रिश्चियनिटी के बारे में प्रीच करते हैं, है ना, रोमन कैथोलिक जो क्रिश्चियनिटी ईसाई धर्म को प्रीच करते हैं, जोरास्ट्रियंस वो थे जो पारसी धर्म को प्रीच करते हैं, राइट। तो इस तरीके के डिस्कशंस जो थे बच्चे इबादत खाना में होते थे। अकबर अलग अलग रिलीजन्स के लोगों के साथ इंटरेक्ट करते थे, उनकी बातें समझते थे, अलग अलग धर्म के विचार जानना चाहते थे। That was a important thing, ठीक है। ये चाहते थे कि भाई जो रिलीजियस ऐसे लोग, बायकॉट्स मतलब ऐसे लोग जो धर्म के नाम पे ना एकदम बिजनेस करते हैं, ठीक है, ऐसे लोगों का बॉयकॉट हो, है ना। और इनफैक्ट इंसान धर्म को जो है ना स्टॉन्च तरीके से ना देखे, पर उसके आइडियल्स को, उसकी खूबसूरती को अप्रिशिएट कर पाए, उसकी अच्छी बातों को ले पाए, राइट बच्चों। तो इस तरीके से इनको लगता था कि भाई जो लोग धर्म के नाम पे डिवीजन करते हैं, धर्म के नाम पे लोगों को भड़काते हैं, इससे क्या होता है, समाज का डिवीजन होता है, है ना। अब फॉर एग्जाम्पल बच्चों धर्म क्या है, it's a way of living, है ना। फॉर एग्जाम्पल हम किसी भी चीज की बात करें, होता क्या है जब लोगों के पास ज्ञान की कमी होती है, ज्ञान का अभाव होता है, तो धर्म को बच्चे वो बहुत अलग तरीके से देखते हैं, ठीक है। जबकि किसी का भी आप रिलीजन की बात करिए तो it's a way of living, लेकिन हर धर्म में, हर रिलीजन में अलग अलग तरीके के लोग मिलते हैं आपको, है कि नहीं बच्चे। कुछ वो लोग होते हैं जो ज़्यादा डिपेंड करते हैं आसपास की अफवाहों पे, है ना, जो एक्चुअली किसी भी रिलीजन के एसेंस को नहीं पहचानते, है ना। उनसे अगर आप डिबेट करने बैठ जाए, उनसे अगर आप पूछिए, पांच सवाल दस सवाल उनसे पूछ लीजिए उन्हीं के धर्म के बारे में, तो शायद उनको जवाब नहीं पता होता। ये फैक्ट है, क्योंकि उन्होंने धर्म की प्योरिटी को, रिलीजन की जो एसेंस है उसको कभी निखारा ही नहीं, ठीक है। तो कोई भी अगर हम रिलीजन की बात करें बच्चे, हर रिलीजन में कुछ ना कुछ बेहतर होता है, है ना। तो इंपॉर्टेंट है कि आप उस चीज़ को, बेहतरी को देखिए, उस अच्छी चीज़ों को आप देखिए, right, very important. For example जैसे अगर हम बात करते हैं बच्चे, for example when you talk about Hinduism, तो हिंदुइज्म या सनातन धर्म जिसको आप बोलते हैं ना, तो उसमें बच्चे बहुत सारे साइंटिफिक प्रिंसिपल्स एग्जिस्ट करते हैं। लेकिन दिक्कत यह है कि भाई बहुत सारे कम लोग होते हैं जो इस पार्ट पे भाई ऑब्वियस सी बात है बच्चे ध्यान दे पाते हैं। ऐसे कुछ पारसीज के अंदर भी बड़ा अमेजिंग है। जैन धर्म की आप बात कर लीजिए, जैन धर्म जो है बच्चों, अगर उनका खाना देखिए, आप फूड देखिए, बड़ा कामिंग फूड होता है, है ना। मतलब वो ऐसी चीज़ें नहीं खाते जो आपके अंदर जो है गुस्सा पैदा करे, क्योंकि आप जो खाते हो बच्चे वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट इंपैक्ट डालता है आपकी बॉडी के ऊपर, राइट। तो बहुत सिंपल सी बात है, ऐसी चीज़ों का अवॉइड करते हैं वो, बहुत सिंपल सी बात, अच्छी चीज़ है कहीं ना कहीं, जिससे आपका माइंड काम रहता है, आप मोर कंसंट्रेटेड रहते हो। हर एक चीज़ का एक साइंटिफिक एस्पेक्ट है, राइट। तो ये अकबर ने ट्राई किया था यार इस तरीके से कुछ ये लोग बढ़िया करें और खासकर उन लोगों को स्टॉप कर पाएं जो लोगों को धर्म के नाम पे बांटते हैं, राइट। चलिए आगे बात करते हैं थोड़ा सा। अकबर जो है सुलह कुल, सुलह कुल का मतलब होता है यूनिवर्सल पीस, पूरे दुनिया में शांति बनी रहे, इस आइडियोलॉजी के फेवर थे, ठीक है, इसको आइडियोलॉजी को फेवर करते थे। एंड ही बेसिकली टॉलरेटेड, यानी सारे रिलीजन्स की, सारे धर्मों की एक तरीके से रिस्पेक्ट करते थे बच्चों, इज्जत करते थे, है ना। चलिए It did not discriminate between people of different religions in his realm. In fact जो एथिक्स का सिस्टम है, इनके हिसाब से जो मॉरल वैल्यूज हैं बच्चे आपकी, जो मॉरल चीज़ें हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ऑनेस्टी, ईमानदारी, सच्चाई, झूठ ना बोलना, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं किसी भी चीज़ से ऊपर उठ करके। एंड अकबर जो थे बच्चे हमेशा इन चीज़ों को सपोर्ट करते थे। That's the beauty of like this particular Mughal emperor, है ना। ये हमारी ब्यूटी है भाई हमारे अकबर जी की इस बात की, एक तरीके से इस तरीके के एथिक्स को अप्रिशिएट करते थे, ठीक है। हालांकि इनका वॉर करना, युद्ध करना वो जस्टिफाइबल नहीं है, क्योंकि किसी के राज पे हम अटैक करें उसको छीन ले, वो बिल्कुल जस्टिफाइड नहीं है, ठीक है। तो हर एक एम्परर के पॉजिटिव एस्पेक्ट और नेगेटिव एस्पेक्ट में जो पॉजिटिव एस्पेक्ट है अकबर के वो ये है कि भाई उनका टॉलरेंस काफ़ी अप्रिशिएट किया जाता है, ठीक है। इनफैक्ट अगर अबुल फजल की हम बात करें तो अबुल फजल ने अकबर की काफ़ी मदद की थी एक प्रॉपर विजन फॉर्म करने की, आइडिया ऑफ सुलह कुल। सुलह कुल मतलब यूनिवर्सल पीस, पूरे विश्व की शांति, राइट। तो ये जो प्रिंसिपल था गवर्नेंस का, इनफैक्ट जहांगीर और शाहजहां दोनों ने फॉलो किया था, राइट। अगर हम बात करें जहांगीर की और शाहजहां की, तो दोनों ने इस प्रिंसिपल को फॉलो किया था, यानी यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस के प्रिंसिपल को, जहां पे सारे लोग एक राज्य के अंदर एक जैसे हैं, जिनमें लोगों के बीच में भेदभाव ना हो, धर्म के बीच में भेदभाव ना हो। लेकिन बच्चे जहांगीर के जाने के बाद, शाहजहां के जाने के बाद जो औरंगजेब आए ना, औरंगजेब ने दोबारा पुराने प्रिंसिपल्स पे रूल करना स्टार्ट कर दिया, यानी दोबारा से इन्होंने जजिया टैक्स इंट्रोड्यूस कर दिया, पिलग्रिमेज टैक्स इंट्रोड्यूस कर दिया। यानी पहले क्या होता था कि अगर आपको तीर्थ यात्रा पे जाना है तो भी टैक्स देना है अपना, अगर आप मुस्लिम्स नहीं हैं बच्चे, इस्लाम धर्म फॉलो नहीं करते तो भी टैक्स देना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें अकबर, जहांगीर, शाहजहां के टाइम पे हटा दी गई थी, लेकिन जब औरंगजेब वापस आए तो औरंगजेब ने दोबारा से ये सारा कुछ इंट्रोड्यूस कर दिया, राइट। तो भाई ये बहुत नाइंसाफी है, है कि नहीं? चलिए, तो फाइनली अगर हम बात करें जो एडमिनिस्ट्रेटिव और मिलिट्री एफिशिएंसी थी Mughals की, उन्होंने इसको काफ़ी मजबूत बनाया। बहुत सारे इंटरनेशनल ट्रैवलर्स थे जो Mughals के टाइम पे आए भारत, उन्होंने लिखा बच्चे हिंदुस्तान के बारे में, बताया, बहुत सारे डिस्क्रिप्शंस दिया, right. International travellers as a fabled land of wealth, ऐसा बताते थे कि भाई ये सोने की चिड़िया, फैक्ट है, सोने की चिड़िया कहा जाता था क्योंकि भारत का जो रिसोर्स था वो बड़ा रिच था। और जब पोर्तुगीज पहली बार जब भारत आए थे ना चौदह सौ अट्ठानवे में, 1498 में, जब वास्को डी गामा कैलिकट के कोस्ट पे आए, कैलिकट पड़ता है केरला के आसपास, ठीक है, जब वहाँ के कोस्ट पे उन्होंने लैंड किया, एक्सीडेंटली पहुंच गए थे, तो वहाँ पे जो हिंदू रूलर थे जामोरिन, उन्होंने बड़ा स्वागत किया था उनका। और मज़े की बात आप जान के आपको हैरानी होगी कि जितना खर्चा उन्होंने यहाँ तक पहुँचने में किया था ना, उसका 60 टाइम्स वो कमा करके वापस ले गए थे भारत से। Can you imagine that? और एक बार जब उन्होंने बता दिया यूरोप जाके कि भैया बहुत बढ़िया जगह है, तो उसके बाद देखिए कैसे बर्बाद हुआ हमारा हिंदुस्तान, कि जितने यूरोपियंस थे सारे के सारे लालची यहीं पे चले आए, है ना, खासकर ब्रिटिशर्स। चलिए, हालांकि बच्चे देखिए पॉवर्टी यानी गरीबी भी एग्जिस्ट करती थी कहीं ना कहीं side by side with the greatest opulence. Inequalities कहीं ना कहीं आपको मिलेंगी। इनफैक्ट बच्चे अलग अलग हिस्टोरियंस ने अलग अलग तरीके से हिस्ट्री को बयान किया है उस टाइम के, राइट। अगर हम बात करें शाहजहां के 20वें साल से जो डॉक्यूमेंट्स आपको मिलेंगे वो ऐसा दिखाते हैं, बहुत क्लियरली बताते हैं कि जो Mansabdars, ऐसे Mansabdars बच्चों जिनका रैंक जो था 445 था आउट ऑफ टोटल 8000, वो करीब 5.6% ही थे, है ना, of the total number of Mansabdars, and उनको रिसीव 61.5% बच्चों टोटल रेवेन्यू रिसीव होता था। यानी कह सकते हैं आप सिंपल भाषा में कि भाई अगर आप देखें कि अगर हम बात करें शाहजहां के लेटर पीरियड की, तो वहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा इनइक्वालिटीज़ देखने को मिलेंगी इन टर्म्स ऑफ रैंकिंग और in terms of job inequalities, ठीक है। चलिए तो भाई इसी के साथ आपका बहुत लंबा सा प्यारा सा चैप्टर मैंने ट्राई किया है कि बहुत छोटे शब्दों में जो है आपको समझा पाऊँ, और कुछ और चीज़ें जो अभी हम डिस्कस करेंगे, है ना, काफ़ी लंबा काफ़ी बड़ा चैप्टर है। चले तो फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करूं बच्चों कि <clears throat> ये जो Mansabdars थे कुछ ऐसे थे जो थोड़े गरीब थे और कुछ ऐसे थे जो कि बहुत अमीर थे, काफ़ी सारा पैसा कमा चुके थे। तो इनके जो ट्रूपर्स थे, है ना, वो काफ़ी ज़्यादा बच्चे अपना सैलरी का जो पार्ट था, यानी इनके सोल्जर्स थे, काफ़ी सारे अपने सैलरी का जो पार्ट था वो कहाँ खर्च करते थे, ठीक है, ऑन गुड्स एंड एक्सपेंडिचर, ठीक है, यानी कि जो आर्टिसन सामान बनाते थे, जो पेजेंट्स फार्मर्स खेती बाड़ी करके उगाते थे, तो उनके सामानों को खरीदने में ना जो काफ़ी सारा पैसा ये लोग यूज़ करते थे, जिसके चलते इस सेक्शन ऑफ सोसाइटी को भी है बच्चे काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है, ठीक है, जो उनको गुड्स प्रोड्यूस करके देते थे। हाउएवर जो रेवेन्यू कलेक्शन का स्केल था that was very little for investment, ठीक है। अगर हम बात करें कि रेवेन्यू इतना ज़्यादा हो जाता था कि भाई हमारे जो प्राइमरी प्रोड्यूसर्स है, जो हमारे किसान वगैरह, उनके पास सफिशिएंट अमाउंट ऑफ मनी नहीं बचता था कि आगे चीज़ों को वो बेहतर बना पाएँ या फिर इंप्रूव कर पाएँ, है ना। और इनफैक्ट अगर हम बात करें गरीबों की, तो बेचारे गरीबों के साथ इतना बुरा था कि भाई उनको बस खाने के भी लाले पड़े हुए थे, राइट। तो क्या हो रहा है कि अगर रेवेन्यू ज़्यादा लिया जा रहा है, टैक्स ज़्यादा कलेक्ट किया जा रहा है, तो बेचारा किसान के पास कुछ खास बचेगा नहीं, और गरीब किसान की तो वैसे ही बैंड बचेगी, है कि नहीं भाई। तो एज अ रिजल्ट वो एडिशनली बच्चों कहीं इन्वेस्ट नहीं कर सकते थे। यानी कि अगर हम बात करें टूल्स की बात करें, बेहतर टूल्स खरीद लें, बेहतर तरीके अपना लें फार्मिंग के, तो इसके लिए उनके पास स्कोप बचता ही नहीं था, क्योंकि तब ये कर पाएंगे जब इनके पास प्रॉपर पैसे होंगे, राइट। सो बेसिकली जो वेल्दियर पेजेंट्स थे, यानी जो वेल्दियर फार्मर्स थे, जो आर्टिसंस थे, सामान बनाते थे बच्चों, मर्चेंट्स हो गए, बैंकर्स हो गए, उनको बड़ा प्रॉफिट मिलता था यहाँ पे। क्योंकि होता क्या है मैक्सिमम टाइम पे अगर आप देखिए पुराने ज़माने के जो मनी लेंडर्स थे, यानी ब्याज पे जो पैसे उधार देते थे, वो लोग क्या करते थे, बड़ा high rate of interest charge करते थे। बेचारा गरीब किसान क्या करे, उसको तो टैक्सेस देने हैं। तो ऐसे बेचारे हमारे बहुत सारे गरीब किसान थे जो बेचारे कर्ज के बोझ तले जो थे वो दबते गए, दबते गए, दबते गए, राइट। तो ऐसे जो बैंकर्स हैं, मर्चेंट्स हैं, उन्होंने तो बहुत पैसा कमाया, मस्त एकदम जबरदस्त पैसा कमाया, ठीक है। इनफैक्ट अगर हम बात करें बहुत सारे ऐसे लोग थे जो बहुत पावरफुल हो गए लेट सेवनटीन्थ सेंचुरी के अंदर जाकर के, राइट। तो as a result of जो Mughal empire के अंदर बहुत ज्यादा आने लगी थी सिक्सटीन्थ और सेवनटीन सेंचुरी के टाइम पे, यानी शाहजहां के रूल के बाद, राइट। चलिए धीरे धीरे क्या हुआ बच्चों कि जो मुगल एम्परर की जो अथॉरिटी थी वो कम होने लगी और जो इनके गवर्नर्स थे उस जमाने में जिनको गवर्नर्स अपॉइंट कर रखा था, तो बहुत सारे जगह पे इन्होंने अपने आप को डिक्लेयर कर दिया इंडिपेंडेंट, यानी मुगल अथॉरिटी को एक्सेप्ट करने से मना कर दिया, जिसके चलते Mughal empire धीरे धीरे करके टूटना शुरू हो गया, बहुत सारे इंडिपेंडेंट स्टेट्स बनने स्टार्ट हो गए, राइट बच्चा। चलिए, constituting new dynasties and holding command like Hyderabad, Awadh, ठीक है। तो ये सारे जो बच्चे बच्चे स्टेट्स हैं, नए नए स्टेट्स हैं, है ना, ये बनने फॉर्म हो गए। फॉर एग्जांपल अगर मैं हैदराबाद की बात करूं तो इनके डेक्कन में एक गवर्नर थे, इनका नाम था निजामुल मुल्क, निजामुल मुल्क आसफ जहां। तो उन्होंने जब देखा कि Mughal empire वीक पड़ चुका है, खासकर औरंगजेब की डेथ के बाद, तो इन्होंने अपने आप को डिक्लेयर कर दिया इंडिपेंडेंट। जैसे हम हैदराबाद की बात करें तो हैदराबाद का जो स्टेट है ना बेटा, इसको फाउंड करने वाले थे निजामुल मुल्क आसफ जहां, ठीक है। ऐसे अगर हम बात करें बच्चे अवध के स्टेट की, तो अवध के अंदर थे बच्चे सादत खान। एक और स्टेट बना था बच्चों, that is Bengal. Bengal के अंदर मुर्शिद कुली खान। तो आप कह सकते खान कर लेते हैं इसको, खाम हो गया भाई, ठीक है। तो मुर्शिद कुली खान। तो बच्चे ये कुछ इंपॉर्टेंट इंडिपेंडेंट स्टेट्स थे जो आप देखते हैं कि भाई औरंगजेब की डेथ के बाद फॉर्म होते दिखते हैं। तो ये अलग अलग जो गवर्नर्स थे, जो पहले मुगल का पार्ट हुआ करते थे, मुगल एम्परर का पार्ट हुआ करते थे बच्चों, तो इन्होंने क्या किया, अपना इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर दिया। जब इन्होंने देखा कि Mughal empire बहुत वीक हो चुका है, तो they said that कि भैया हम तो अपना अलग राज्य करेंगे, अब तुम्हारी बात हम नहीं मानने, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि बच्चे जो हमारा Mughal empire था, जो एम्पायर इतना स्ट्रांग हुआ करता था, वो धीरे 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 करके टूटता गया। और जितने भी लेटर Mughals आए, यानी बहादुर शाह वन से लेकर के बहादुर शाह सेकंड तक, जो कि लास्ट मुगल एम्पायर हुए, बहादुर शाह जफर भी इनको कहते हैं, जफर एक्चुअली उनका पेन नेम था, पोएट्री बड़ी अच्छी लगते थे। तो बहादुर शाह वन जो थे उनसे लेकर के लास्ट तक जो हमारे रूलर्स उनको हम कहते हैं लेटर Mughals, और वो किसी काम के नहीं थे, बिल्कुल इनएफिशिएंट थे। साथ ही साथ जो भाई यूरोपियन पावर्स आए वो बड़े स्ट्रॉन्ग थे, जिसके चलते भाई Mughals की बैंड बजती गई। और साथ साथ जब रीजनल पावर जैसे मराठाज हो गए, सिख्स हो गए, ये बहुत स्ट्रांग होने शुरू हो गए। इनके स्ट्रांग होने के चलते क्या हुआ, जो Mughals थे हमारे वो बहुत ज़्यादा वीक पड़ गए, राइट। चलिए तो भाई मुगल की कहानियां खत्म होती है। एक बार देखते हैं यार कि दुनिया में और क्या चल रहा था। भाई दुनिया में क्या दिक्कत है कि अपने घर में क्या हो रहा है उससे मतलब नहीं है, पड़ोसी के यहाँ क्या चल रहा है वो देखना बहुत इंपॉर्टेंट है ना। तो भाई देख लेते हैं यार पड़ोसी के यहाँ क्या चल रहा था।
अब बहुत सारे अलग अलग जगह पे आपको बड़े बड़े राजा मिलेंगे different parts of the world में, जो कि सिक्सटीन सेंचुरी में एग्जिस्ट करते थे। जैसे फॉर एग्जांपल ऑटोमन टर्की के जो सुल्तान सुलेमान थे 1520 से 1566, उनके टाइम पे जो ऑटोमन स्टेट है, तुर्की जो था, तुर्की का जो एरिया है बच्चे, वहाँ पे ऑटोमन एम्पायर रूल करता था, ठीक है। तो उसके जो राजा थे सुल्तान सुलेमान, उनके टाइम पे जो ऑटोमन है उसने यूरोप के बहुत सारे राज्यों को कैप्चर कर लिया था। जैसे हंगेरी हो गया आपका, है ना, ऑस्ट्रिया हो गया, ऑस्ट्रिया के बहुत सारे राज्य हो गए। तो इनकी जो आर्मी थी उन्होंने बगदाद और इराक को भी कैप्चर कर लिया था। नॉर्थ अफ्रीका के बहुत सारे रीजन्स को कैप्चर कर लिया, जैसे मोरक्को के अंदर घुस गए थे भाई ये, ठीक है। एंड इनफैक्ट अगर हम बात करें जो मोरक्को था उसने भी ऑटोमन एम्पायर को एक्सेप्ट किया था। जो ऑटोमन टर्की था बच्चे, ऑटोमन एम्पायर बहुत वास्ट था, बहुत बड़ा था, राइट। <clears throat> तो its domination over East Mediterranean brought the navy into competition with Spain, right. Arabian Sea की अगर हम बात करें तो उन्होंने पोर्तुगीज को चैलेंज दे डाला था, इतने मजबूत लोग थे भाई ये, ठीक है। इनफैक्ट अगर हम बात करें मोनार्क को टाइटल भी दे दिया गया था अल कानूनी। अल कानूनी मतलब जो खुद कानून बनाता हो, राइट। किसको? सुल्तान सुलेमान को। बिकॉज बहुत सारे रेगुलेशंस जो थे, बहुत सारे कानून जो थे इन्होंने अपने टाइम पे पास किए थे, right. So for example these were aim to standardize administrative procedures, और ये कानून इसलिए लॉन्च किए गए थे ताकि जो एडमिनिस्ट्रेशन है बच्चे उसको प्रॉपर स्टैंडर्ड बनाया जाए, उसके प्रॉपर रूल्स एंड रेगुलेशंस हो और सही तरीके से मैनेज किया जा सके, राइट बच्चा लोग। चलिए लेटर अगर सेवनटीन सेंचुरी की बात करते हैं, जब पब्लिक ऑर्डर जो था भाई ओटोमन के अंदर डिक्लाइन कर दिया गया बहुत सारे डोमिनियंस में, तो क्या होता है बच्चे, जो सुलेमान कानूनी का जो बच्चे पूरा पूरा रूल है वो एक तरीके से धीरे धीरे ये भी इन्फ्लुएंस इनका कम होता है। तो इनका जो रूल था सुलेमान कानूनी का, है ना, या सुलेमान सुल्तान सुलेमानी का, बच्चे इनके रूल को बड़ा आइडियल माना जाता है, बड़ा बढ़िया रूल माना जाता है। क्यों? क्योंकि जितने तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन चलानी चाहिए, किस तरीके से रूल्स एंड रेगुलेशंस होने चाहिए, वो सारे के सारे आपको इनके ऑटोमन टर्की में देखने को मिलते हैं। तो ऑटोमन एम्पायर के अंदर बच्चे जब ऑटोमन एम्पायर टूटना शुरू हुआ ना, ऑटोमन के अंदर बहुत सारे अलग अलग एथनिक वैरायटीज के लोग रहते थे। तो ऑटोमन टूटना शुरू हुआ, जब ऑटोमन एम्पायर के अंदर से अलग अलग कंट्रीज ने अपना इंडिपेंडेंस गेन्स करना स्टार्ट किया, तब बच्चे उनमें बहुत सारा युद्ध छिड़ गया, है ना। लेटर ऑन कभी वर्ल्ड वॉर वन बताऊंगा तो आपको बताऊंगा कि कैसे वो भी इम्पैक्ट हुआ था। चलिए, तो इसी के साथ भाई समय आ चुका है आपसे विदा लेने का, और आपसे एक सवाल मैं यही पूछना चाहता हूँ क्या मुझे ये बताओ कि भैया नूर जहां का ओरिजिनल नाम क्या था। चलिए आपका समय जो है बहुत सारा है आपके पास, कमेंट सेक्शन के अंदर आपको बताना है कि नूर जहां का ओरिजिनल नाम क्या था। तो चलो जल्दी से बताओ और मैं मुलाकात करूंगा आपसे अगले मजेदार वाले टॉपिक में। तब तक के लिए सर को दीजिए इजाजत, मिलते हैं। तो मुझे बताना आपको मुगलई पसंद आई कि नहीं आई भाई, जरूर से बताना कमेंट सेक्शन में। तो मैंने ट्राई किया कि बहुत सारा हैवी वाला Mughal empire एकदम मस्त तरीके से आपको समझ में आ जाए, ठीक है। चलिए बच्चों, तो इसी के साथ मिलता हूं आपसे इन द नेक्स्ट वाला प्यारा वाला डिस्कशन।
बाय बाय, टेक केयर, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, चंगेजी खाइए, मुगलाई खाइए, तिमुरीद खाइए, जो मन में आए बच्चे वो खाइए, लेकिन पढ़ाई भैया होनी चाहिए बिल्कुल ओपी। ठीक है भाई लोग, चलिए, नहीं तो एग्जाम में हो जाएगा सब कुछ टोपी, है ना। तो मिलते हैं बच्चे आपसे in the next video. Bye bye, stay tuned with PW Little Champs, bye.